अस्सलाम वालेकुम, welcome to your own channel Kahani Inn. Listeners, आज जो नॉवेल मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ उसका नाम है Dil Mera Pagal Nikla. इसके राइटर हैं YasminNishat. चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। चले थे साथ मिलकर, चलेंगे साथ मिलकर, तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर। गाड़ी के खुनक माहौल में आवाज गूंज रही थी। अनुशिया ने एक नजर ड्राइव करते शहरोज की सिमत देखा। वो गहरी सोच में गुम नजर आया। उसने दाएं हाथ की तीसरी उंगली का कोना मुंह में दबा लिया। कुछ बोलो। शहरोज की आवाज पर अपना मशगला तर्क किया। क्या? वो धीमे से बोली। कुछ नहीं। वो धीरे से हंस दिया। इतना तो बोलती हो तुम, मगर मेरे सामने आते ही गूंगी हो जाती हो। क्या मेरी शक्ल ऐसी ही खौफनाक है? शहरोज ने एक भरपूर नजर उसके घबराए चेहरे पर डाली। नहीं, बस मैं कम बोलती हूँ, उसके कहे की तरदीद की आराम से। झूठ, कल फहीम खान से तो बड़े जोरों शोर से बातें हो रही थीं, मैंने खुद सुना है। आपको कंसुइयां लेने की आदत कहाँ से पड़ गई? वो धीमे से मुस्कुराई। ये कंसुइयां नहीं बल्कि हमारी मोहब्बत है। हम पल पल तुम्हारी खबर रखते हैं। और सच बताएं, हमें आपका यूं सबसे फ्रैंक होना पसंद नहीं है। मैं फ्रैंक कहाँ हूँ? जनरल नॉलेज का टॉपिक था, मैंने भी एक आध बात कह दी। उसने उंगली फिर से दांतों में दबा ली। लंबी स्याह सड़क पर सिवाय उनके और किसी की गाड़ी न थी, इसलिए सड़क बड़ी साफ शफाफ थी और अनुशय को बहुत अच्छी भी लग रही थी। यही तो कहता हूं मैं कि ऐसे ही जनरल टॉपिक तुम मुझसे भी डिस्कस कर सकती हो, मगर मुझे आपसे डर लगता है। बेसाख्ता ही उसके मुंह से निकला था और उसने घबरा कर होंठों पर हाथ रख दिया था। शहरोज ने बड़ी हैरत से उसकी झुकी पलकों को देखा। डर लगता है? मगर क्यों? क्या मेरी शक्ल इतनी ही खौफनाक है? या फिर हिटलर या चंगेज खान से कोई रिश्तेदारी निकलती है मेरी? मुस्कुराहट दबाते हुए पूछा। उसका घबराया घबराया चेहरा बहुत भला लग रहा था। नहीं, वो, उसने सर उठाकर कुछ कहना चाहा, मगर उसकी वारफ्ता नजरों से घबरा कर मुंह बाहर की सिमत कर लिया। शहरोज खान अपने कहकहे पर काबू न रख सका और फिर बाकी का तमाम रास्ता अनुशे अली ने उसकी तरफ नहीं देखा। हाँ, शहरोज मुसलसल गुनगुनाए जा रहा था। घर के सामने गाड़ी रोकी तो वो जल्दी से नीचे उतर आई। फिर पलट कर पूछा, अंदर नहीं चलेंगे क्या? नहीं, मुझे तुम्हारी अम्मा जान की नजरों से बड़ा खौफ आता है। उसने कानों को हाथ लगाया। वो आपकी भी कुछ लगती हैं। कुछ नहीं, हम तो उन्हें बहुत कुछ बनाना चाहते हैं, वो तैयार तो हों। हसरत उन गुंचों पे। वो बात अधूरी छोड़कर खुदा हाफिज कहती गेट के अंदर घुस गई।
तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर। वो बाआवाज गुनगुनाता गाड़ी रिवर्स करने लगा। शाम की चाय उसके जिम्मे थी। चाय बनाकर बाहर सहन में धरी तपाई पर रखकर वो मुड़ने को थी जब बड़े भैया और उनके पीछे पीछे शहरोज दाखिल हुए। वो वहीं ठहर गई। सलाम भैया। वस्सलाम। उन्होंने सर पर हाथ रखा। कैसी हो नोशी, तबीयत तो ठीक है? काम तो ठीक चल रहा है? वो एक ही सांस में सब कुछ पूछ लेने के आदी थे। जी भैया, आप सुनाएं, भाभी कैसी हैं? बच्चों को भी ले आते? भैया ने शिकायती नजरों से उसे देखा। जवाबन वो दांतों में उंगली दबाकर शहरोज की सिमत देखने लगी। खाली चाय पर ही टरखाने का इरादा है क्या? भैया ने कुर्सी पर बैठते हुए गोया उसका ध्यान बटाया और वो किचन में आकर फ्रिज से कबाब निकाल कर तलने लगी। कबाब, पापड़ और बिस्किट लिए जब वो बाहर पहुंची तो अनीसा, जिम्मी और राहील शहरोज से गप्पे लगा रहे थे। भैया शायद अंदर अम्मा के पास थे क्योंकि शहरोज से अम्मा का पर्दा चल रहा था। शहरी भाई, आपको पता है राहील ने आज तक सिनेमा नहीं देखा। जिम्मी ने बड़ा सस्पेंस पैदा किया। अच्छा? मसनूई हैरत के इजहार के लिए आंखें सारी खोल दी। तो फिर इसने देखा ही क्या है? अनीसा ने हमदर्दी से अपने उस देहाती कज़न को देखा जो होंठों पर एक शर्मिंदा सी मुस्कुराहट लिए उन्हीं को तक रहा था, जैसे वाकई उससे बहुत बड़ी गलती हो गई हो। तो फिर तुम्हें सिनेमा दिखाएं राहिल यार? शहरी ने हमदर्दाना ऑफर की। मगर सिनेमा में होता क्या है? उसने सादगी से पूछा। सिनेमा में फिल्म चलती है मेरे भाई। फिल्म में एक लड़का एक लड़की, गाने, लड़ाइयां, आखिर में सारे खत्म शुद और उनकी लाशों पर मातम करने के बजाय वहीं खड़े खड़े हीरो और हीरोइन की शादी। ऐसी क्विक सर्विस हमारे यहाँ किसी शोबे में नहीं है। उसने चायदानी की तरफ हाथ बढ़ाते हुए बताया। फिर अनुषे की तरफ देखते हुए पूछने लगा, ये ढकना उठाकर देख लूं, कोई खतरा तो नहीं? मेरा मतलब है ऐसा ना हो मैं ढकना उठाऊं और बम ठा। ये तो आपकी अपनी किस्मत होगी। उसने मुस्कुराकर शहरोज के हाथ से चाय दानी ली और चाय बनाने लगी। भैया भी बाहर चले आए थे। उनको चाय देने के बाद उसने अपने लिए और अम्मा के लिए चाय बनाई और उनके कमरे में आ गई। वो अंधेरा किए पड़ी थी। भैया की ससुराल की तरफ से किसी की आमद होती तो अम्मा ब्लैकआउट का ऐलान दाग डालती। उसने स्विच ऑन किया और फिर आंखों पर हाथ धरे लेटी अम्मा के करीब आ गई। अम्मा चाय ले लें, धीरे से कहा। मुझे नहीं पीनी तुम्हारी चाय, वो बेहद रुखाई से बोली। प्लीज अम्मा, उसने मिन्नत की, मगर वो टस से मस नहीं हुई। आखिर वो चाय समेत बाहर आ गई। भैया जाने को तैयार खड़े थे।
बैठिए भैया, खाना खाकर चले जाते, अब्बा भी आ जाते तब तलक, उसने कहा। जरूर खाकर जाता, मगर बेटा जुनेद बीमार है, उसे डॉक्टर के पास लेकर जाना है। तुम्हारी भाभी की तबीयत भी कुछ नासाज है, और फिर अगर मैंने यहाँ खाना खा लिया तो अम्मा रात भर भूखी रहेंगी, इसलिए फिर कभी सही, उन्होंने उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा। वो अफसुर्दा सी उन्हें जाता देखती रही। नोशी, तुम रेस्ट कर लो, मैं उठा लेती हूँ। अनीसा बर्तन उठाने लगी तो वो कमरे में चली आई। कितनी तल्ख हकीकतें थीं उसके इर्द गिर्द। जाने ये रंजिशें खत्म होंगी भी या नहीं, अम्मा की जिद टूटेगी या वो कुर्बान हो जाएगी, जाने क्या होगा। उसका मुस्तकबिल धुंधला आईना था जिस पर बहुत गहरी धुंध थी और जिसके बाद कुछ नजर न आता था। सुबह आंख तो जल्दी खुली थी, फिर भी स्कूल पहुंचते पहुंचते देर हो गई। शहरोज की मम्मा निहायत गुस्से में स्टाफ रूम के सामने टहल रही थीं। उसने डरते डरते सलाम किया। जवाबन उसे तनकीदी नजरों से घूरा गया, बल्कि नवाजा गया। वो सर झुकाकर कमरे में चली गई। उसे शहरोज से डर तो लगा ही करता, उसकी मम्मा से भी खूब ही डरती थी वो। अलमारी से डस्टर चौक निकाल कर अभी वो टेबल पर रख रही थी कि उसका बुलावा आ गया। वो ठंडी सांस भरती किसी मुतवक्का डांट के मुतालिक सोचती प्रिंसिपल रूम की तरफ चली। रास्ते में शहरोज और आलिया से भी सामना हुआ। वो बगैर सलाम किए तेजी से अंदर घुस गई। अंदर का नीम ख्वाबनाक सा माहौल एक लम्हे को उसके दिमाग पर छा गया। अंदर आओ, वहां क्यों खड़ी हो? शहरोज की मम्मा ने इंतहाई नरमी से कहा तो वो दिल ही दिल में शुक्र करती कुर्सी पर जा बैठी। वो कुछ लम्हे खामोश रहीं, फिर गोया हुई, तुम्हारी माँ की जिद टूटी या नहीं? जी? वो चौंकी। उसका ख्याल नहीं था कि वो इस बाबत पूछेंगी। नहीं, काफी देर बाद वो बोली, देखो नोशी, उन्होंने एक गहरी भरपूर नजर उस पर डाली। शहरोज बाहर जाना चाहता है और मैं चाहती हूँ कि वो शादी करके जाए। तुम अपनी माँ को समझा सकती हो तो समझा लो। देखो बेटा, शादी की भी एक उम्र होती है। खबर नहीं तुम लोगों को क्या प्रॉब्लम है, तुम्हारी माँ क्यों जिद पर अड़ी हुई है, ये जानते हुए भी कि तुम दोनों एक दूसरे में इन्वॉल्व हो। वो मुसलसल अपनी बात पर कायम है। तुम ऐसा करो, शाम को भाई साहब को मेरे पास भेजो, मैं उनसे दो टोक बात करती हूँ। उनका लहजा अभी से हतमी था। जी बेहतर, वो कहकर उठाई और फिर सारा दिन उसका जहन खाली खाली सा रहा। अम्मा की जिद कभी ना टूट सकती थी, ये वो अच्छी तरह जानती थी, और बाबा बेचारे अम्मा के आगे बेबस थे। जाने इस सारी कहानी का क्या अंजाम हो। बहरहाल उसने शाम को घर आते ही बाबा जान को पैगाम पहुंचा दिया, जिसे सुनकर वो गहरी सोच में डूब गए थे।
अनुशे को पैदा होते ही बड़े मामू ने अपने बेटे इसरार के लिए मांग लिया था। इसरार उन दिनों छठी जमात में था। अनुशे से कमोबेश ग्यारह बारह साल बड़ा, मगर रिश्ते चूंकि खानदान में ही तय होने थे, इसलिए किसी ने इस बात को अहमियत ही न दी। यूं पालने में पड़ी अंगूठा चूसती अनुशे के मुस्तकबिल का फैसला हो गया। मामू ने उसकी नन्ही सी उंगली में अंगूठी डालकर गोया उसे महफूज कर लिया। इसरार के बाद अनुशे ही सबसे छोटी बच्ची थी खानदान में। बड़े भैया से दस साल बाद वो पैदा हुई थी। उसके बाद अनीसा थी और फिर जिम्मी। अनुशे की सूरत में इसरार को एक खिलौना मिल गया। स्कूल से वापस आते ही वह अनुशे की तरफ चला आता, पालने में पड़ी अनुशे को झूले देता, फिर उठाकर बाहर ले जाता। कभी टॉफियां खरीद कर देता, कभी चॉकलेट। अनुशे के मुंह में जबरदस्ती ठूंस भी देता। फिर जब वो बुरे बुरे मुंह बनाती, उसे बाहर निकालती तो पुप्पो से शिकायत लगाता। अम्मा उसकी मासूमियत पर मुस्कुराने लगती, फिर समझाती, अनुशे कैसे खा सकती है, उसके मुंह में अभी दांत नहीं है। और इसरार की समझ में बात आ जाती, मगर सिर्फ वक्ती तौर पर। अगले दिन उसे फिर वही मसला दरपेश होता। एक दिन अनुशे को सैर करा कर वापस आया तो बड़ा ही खामोश था। अम्मा ने पूछा तो कहने लगा, फुप्पो सीमा आंटी कहती हैं अनुशे मेरी बहन नहीं है, जबकि ये तो इतनी प्यारी है, मेरी बहन हो सकती है ना? अम्मा उसके सवाल पर खामोश रह गईं, समझ न पाई कि अब उसको रिश्तों की नजाकतें कैसे बतलाएं। कहा तो सिर्फ यही कि लोगों की बातों पर कान नहीं धरते। मगर इसरार अम्मा की बात से मुतमईन नहीं हुआ करता था। उस रोज इसरार की ममा आई तो बताने लगी कि इसरार पूछता है, ये मंगेतर क्या होती है और क्या अनुशे उसकी मंगेतर है? अगर है तो क्यों है? अब्बा मियाँ पास बैठे थे, बोले, इसीलिए मैं बचपन की मंगनियों के खिलाफ हूँ। नन्हे मासूम जहनों में बेकार सोचें पलने लगती हैं। अब है कोई जवाब तुम्हारे पास इसरार के सवालों का? आप ख्वामखां बिगड़ने लगे। अम्मा ने दखल अंदाजी की। अब अगर बच्चों के सामने ऐसी बातें की जाएंगी तो लाजमी बात है बच्चे तो असर लेंगे ही। आपकी बहन की तो वैसे ही आदत है ख्वामखां फजूल बातें करने की। अम्मा की सुई सीमा आंटी पर आकर ठहरी। अच्छा बस बस, अब उसके पीछे मत पड़ो। अब्बा ने हाथ उठाकर अम्मा को मजीद कुछ कहने से रोका। बात आई गई हो गई, मगर इसरार के जहन में ये बात पुख्ता होती चली गई। अनुशे मेरी दुल्हन है। वो सबके सामने अनुशे का हाथ पकड़कर कहता। कुछ उसकी मासूमियत पर मुस्कुरा देते, कुछ जल जाते। असल में अनुशे निकली ही बहुत खूबसूरत थी। फिर उस पर उसकी आदात बड़ी डिसेंट सी लगा करती थी वो। ना दूसरे बच्चों की तरह फजूल शरारतें करती, ना किसी को तंग करना, इसलिए सबके दिल को भाती। और चची अम्मा तो ये सोच सोच कर कुढ़ा करती, अनुशे उनकी बहू नहीं बन सकेगी। उनके चांद जैसे हुमायूं के जोड़ की लड़की अगर कोई खानदान में थी तो अनुशे ही थी।
और उसे कोई और ले उड़ा था। ये बात उनको दुख पहुंचाने को काफी थी। फिर सानिया खाला थी जो उठते बैठते अम्मा को उनकी जल्दबाजी का एहसास दिलाया करती और अम्मा खामोश सबकी बातें सुना करती या फिर मुस्कुरा देती कि इसके अलावा वो और कर भी क्या सकती थी। इसरार बेहद सही निकला था और जिस कामयाबी से वो तालीमी मदारिज तय कर रहा था उसका मुस्तकबिल निहायत शानदार था। अब तो अब्बा भी बेहद खुश थे। इसरार अनुशे को बहुत खूबसूरत जिंदगी दे सकता था। एक जरा सा उम्रों का ही फर्क था, वो भी कुछ ज्यादा महसूस नहीं होता था कि अनुशे अपने भरे भरे जिस्म और लंबे कद काठ की वजह से अपनी उम्र से काफी बड़ी दिखाई देती थी। इसरार ने अब उधर आना कम कर दिया था। अपने बचपने की बातें सोचता तो उसे अजीब सा महसूस होता। अनुशे घर की किसी तकरीब में नजर आ जाती और वो आंखों में उसके सारे रूप चुरा लेता। हंसते हुए उसका दाएं आंख का नीम वा करना, बात करते करते निचला होंठ दांतों तले दबा लेना, मुखातिब की आंखों में आंखें डालकर बात करते हुए वो बड़े से बड़े बाएतमाद बंदे को पजल कर डालती। मुस्कुराती तो दाएं गाल पर पड़ता नन्ना सा डिम्पल भी मुस्कुराने लगता। मुख्तलिफ तकरीबात पर ली गई उसकी हर पोज की तस्वीर इसरार के पास महफूज थी। एक बहुत बड़ा एल्बम था जो अनुशे की तस्वीरों से भरा पड़ा था। अनुशे उन दिनों आठवीं में थी जब इसरार एमबीए करने स्कॉलरशिप पर अमेरिका गया। बड़े मामू आए थे, इसरार और अनुशे का निकाह किए देते हैं, उन्होंने तजवीज रखी। नहीं, अब्बा मियां ने फौरन मुस्तरद कर दी। अनुशे अभी ना समझ है और फिर ऐसी क्या जल्दी है, अनुशे कम अज कम मैट्रिक तो कर ले। भैया ने भी ऐतराज जड़ा था और वो, उसे तो मालूम ही उस दिन हुआ था कि वो इसरार से मंसूब है और उसे याद आ गया इसरार का मीठी मीठी नजरों से तकना, आने बहाने उसके इर्द गिर्द मंडलाना और फिर सारी कजन्स का उसे इसरार के हवाले से छेड़ना, जिसे वो हस्ब आदत लापरवाही की नजर कर डालती थी। कुछ ये था उसे खुद पे नाज भी बहुत था। वो खुद को उस काबिल समझती थी कि उसे पसंद किया जाए, मगर फिर भी ये नाज गुरूर बनकर कभी नहीं छलका था। मगर इसरार से मंसूब होने वाली बात उसे हैरान कुन एहसासात में मुब्तला कर गई थी। वो कई सानिये अपनी कजन राहिला की सिमत देखती ही रही। क्या तुम्हें नहीं पसंद इसरार भाई? उसकी खामोशी ने उसे चौकन्ना कर दिया। खानदान वाले तो पहले ही ऐसी किसी बात की तलाश में रहते थे जो इस रिश्ते की खटाई का सबब बन सके। नहीं, मैंने कभी सोचा ही नहीं ऐसा, और फिर मुझे तो आज ही पता चला है कि। वो खामोश होकर सर झुकाए जाने क्या सोचने लगी। अच्छा मैं चलूं, तैयारी भी करना है। इसरार भाई को एयरपोर्ट छोड़ने जा रहे हैं ना हम लोग, तुम तो नहीं चलोगे गालिबन? वो उठते हुए रुक कर पूछने लगी। अनुषा जाने किस ध्यान में थी, नफी में सर हिला दिया। नहीं, मैं कुछ देर आराम करूंगी, तबीयत कुछ बोझल बोझल सी है। ओके, फिर कल मिलाद पर मुलाकात होगी, तुम प्लीज सुबह ही आ जाना, अम्मी ने ताकीद से कहा था। उसने जाते जाते फिर ताकीद की।
हाँ आ जाऊंगी, फिक्र नहीं करो। राहीला गई तो वो बिस्तर पर लेट गई और इसरार के मुतालिक सोचने लगी। आज से पहले कभी उसकी सोचों में इसरार का गुजर इस तरह नहीं हुआ था। इसरार मामूजाद थे, जिस तरह बाकी कज़न से मेल मिलाप था उस तरह उनसे भी, और इसरार का रवैया भी कुछ ऐसा मायने खेज नहीं होता था जिससे मन में किसी और किस्म के जज्बात जन्म लेते। मगर अब ये नया इंकशाफ कि वो उसके मंगेतर थे, उसको सोच में मुब्तला कर गया था। इसरार को सी ऑफ करने सबके साथ वो भी गई थी। आज उसकी सोच का ही नहीं, नजर का जाविया भी बदला हुआ था। पहले वो इसरार भाई थे और उसकी नजरें भी मामूली थीं। आज वो उसके मंगेतर के रूप में सामने थे तो वो और ही नजरों से उसका जायजा ले रही थी। ओके अनुशे, सबसे मिलकर वो उसकी तरफ आए तो अनुशे अपने ख्यालात से चौंकी। वो सामने थे, हंसते मुस्कुराते, आंखों में शरारत भरी चमक लिए, जैसे कोई अनोखी सी बात कहने वाले हों। अपना ध्यान रखना, तालीम पर पूरी तवज्जो देना और वो जाने क्या क्या नसीहतें किए जा रहे थे, जबकि अनुशे का दिल सिर्फ एक लम्हे को फैल कर सुकड़ा था और अब खफा खफा से अंदाज में धड़क रहा था। वो ये सब सुनने का मुतमन्नी तो नहीं था। वो सर झुकाए यूं ही सर हिलाए गई और जब सर उठाकर देखा तो वो जा रहे थे। शायद मेरी तरह वो भी लाइल्म हो इस रिश्ते से, तभी तो आम तरीके से हैं, वरना कुछ तो कहते, आखिर इतने अरसे के लिए दूर जा रहे हैं। वापसी पर उसका दिल काफी से ज्यादा उदास था। वो सहन में लगे बेसन पर झुकी चेहरे पर ठंडे पानी के छींटे मार रही थी, जब कोई बेहद आहिस्तगी से करीब आ खड़ा हुआ। मिलाद पढ़ने वाली आ गई राहिला, मसरूफ रहकर पूछा। जी नहीं, हल्की आवाज में मुख्तसर जवाब आया। ओह, फिर तो खासी देर हो जाएगी और पता है टेस्ट की तैयारी भी करना है। मेरा तो जी चाह रहा है साफ साफ छुट्टी मार लूं। चेहरे पर दो चार छींटे मारने के बाद स्टैंड की तरफ तौलिया लेने के लिए हाथ बढ़ाया, साथ में गुफ्तगू भी जारी रखी। और इस दर्जन को देखो, मेरा सूट ही नहीं सिया, इरादा था मिलाद पर पहन लूंगी। अच्छा लगता है ऐसी पाकीज़ा महफिल में पाकीज़ा सा रंग, मगर खैर आप उस लिबास में भी खासी पाकीज़ा लग रही हैं। बात काट कर बड़ी रसानियत से कहा गया और वो जो दोनों हाथ तौलिए समेत चेहरे पर रखे खड़ी थी एकदम चौंकी। हाथ उठाए सामने एक अजनबी को पाकर एक लम्हे को तो उसकी पेशानी अकालूद हो गई। आप कौन हैं? अपनी खफत छुपाने के लिए पूछा। हम, वो खंकारा, कॉलर खड़े किए, फिर अदाए नाज से झुककर कहा, बंदे को फैसल कहते हैं।
तो मैं क्या करूं? वो कंधे उचका कर साइड से होकर गुजर गई। फैसल ने बड़ी दिलचस्पी से उसे जाते देखा और गुनगुनाता हुआ मुंह धोने लगा। मिलाद के बाद वो सब सहन में जमा थी, एक दूसरे पर फिक्रे चुस्त किए जा रहे थे जब राहिला ने उससे पूछा, कल इसरार भाई ने क्या कहा था तुमसे? बड़े रंग उतर रहे थे चेहरे पर। कहना क्या था? वो यकलख्त उदास हो गई। नसीहतें, अपना ख्याल रखना, पढ़ाई पर तवज्जो देना वगैरह वगैरह। बकुमत फौजिया ने एक धमोका जड़ दिया। हमें क्या पागल बेवकूफ समझती हो या फिर हमारे चेहरे पर अहमक लिखा है? आज का दौर और एक फ्योंसी इतनी दूर जाते हुए ऐसी गैर रोमानवी गुफ्तगू करे, नामुमकिन। मैं नहीं मानती। सच सच बताओ, क्या सरगोशियां की उन्होंने? इतने ढेर सारे लोगों में सरगोशियां कैसे हो सकती हैं? उन्होंने वाकई कोई ऐसी बात नहीं की। उसने यकीन दिलाने की कोशिश की। मेरा कजन हुमैरा का मंगेतर है, दूसरे शहर में जॉब करता है, हर वीकेंड पर आया होता है और जब जाने लगता है तो इतनी रोमांटिक बातें करता है हुमैरा से कि उसका पूरा हफ्ता बेहद सुकून से कट जाता है। इसरार भाई तो सात समंदर पार गए हैं, क्या वो कुछ ना कहकर गए होंगे? कोई यकीन करने पर आमादा नहीं था। अब जरूरी तो नहीं कि सारे मंगेतर हुमैरा के मंगेतर जैसे रोमांटिक हों, और फिर उम्र का तकाजा भी होता है। अब इसरार भाई इतने मेच्योर हैं और फिर मजीद क्या आगे जाना, क्या हम सब नहीं जानते वो नोशी को कितना चाहते हैं? राहिला ने दखल अंदाजी करके उनको चुप करवा दिया और फिर बातों का रुख दूसरी तरफ मोड़ दिया। अनुशिया अंदर ही अंदर उदास हो गई थी। बड़े इन्हमाक से वो अपनी पेंटिंग मुकम्मल कर रही थी। डूबता सूरज नारंगी किरणें बिखेरता उदास सा ब्रश कान के ऊपर उड़स कर उसने एक नजर इर्द गिर्द डाली। नीम तारीकी फैल चुकी थी। पेंटिंग को फाइनल टच देना बाकी था और गुरूब आफताब की वजह से पेंटिंग आज फिर नामुकम्मल रह गई थी। अनुशे, अनुशे, कहाँ हो भाई? अम्मा की पुकार कान में पड़ी। उसने हाथ में पकड़ी कलर प्लेट टेबल पर रखी और सीढ़ियों की तरफ आ गई। अम्मा ऊपर ही आ रही थीं। लड़की, कोई और काम नहीं है दुनिया में? जब देखो किताबें हुई या रंग, घर में क्या हो रहा है कुछ खबर नहीं है। ए हटो भी। उसे सुनाने के साथ ही टांगों से लिपटे जिम्मी को भी परे किया। आप तो यूं ही नाराज हो जाती हैं, अब मैं और क्या करूं? अम्मा को चारपाई पे बिठाते हुए खुद भी साथ बैठकर पूछने लगी। बेटा, ये सब अगले घर काम नहीं आएगा और तेरी मुमानी तो यूं भी मिजाज की सख्त है, सलीका मंद है, तेरे फूहड़ पने को बर्दाश्त नहीं करेगी। अम्मा ने आने वाले कल के अंदेशों से हौलाया। कुछ नहीं होता अम्मा, मैं कोई अनपढ़ जाहिल लड़की हूँ और सीख ही लूंगी, अभी बहुत वक्त पड़ा है, उसने लापरवाही से कहा। फिर उठकर अपनी चीजें समेटने लगी।
कहाँ वक्त पड़ा है? ऊपर से सादिया के घर वाले रोज बरोज इसरार कर रहे हैं कि तारीख ले जाओ। तुम्हारे बाबा हैं कि कोई एहसास ही नहीं। तो आप भाई से पूछे ना, वो क्या कहते हैं? अगर वो राजी हैं तो मसला ही कोई नहीं, हम फौरन शादी किए लेते हैं। उसने मशवरा दिया। अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। अम्मा जैसे लम्हे भर को परेशानी भूल गईं। ठीक कह रही हो नोशी। अच्छा सुनो, आज मैं जा रही हूँ सादिया की तरफ, बीमार है वो, चलना है। वो उठते हुए बोली। कब जाएंगी? रात तो होने को है। सीढ़ियों की तरफ बढ़ते हुए पूछा। तुम्हारे अब्बा का इंतजार है, आए तो मुझे ले चलें। अच्छा ठीक है, मैं भी चलूंगी, सादिया भाभी से मिल लूंगी, बहुत दिन हो गए। वो आमादा हो गई। कमरे में आकर पेंटिंग का सामान अलमारी में रख कर उसने कपड़े उठाए और बाथरूम में घुस गई। जब तक वो तैयार हुई बाबा आ चुके थे। वो फौरन बाहर आ गई कि उन्हें इंतजार करना सख्त नापसंद था। आपने चाय पी ली बाबा? उसने पूछा। हाँ, अब जल्दी करो, खाना हम घर पर ही आकर खाएंगे। ए है, वो भूखे तो नहीं निकाल देंगे? अम्मा तुर्शी से गोया हुई। वो निकालेंगे तो नहीं, मगर मुझे अच्छा नहीं लगता ख्वामखा का बोझ डालना बेटी वालों पर। बाबा के अपने उसूल थे। बोझ कैसा? क्या घर आए को खाना? अनीसा बेटी, आज घर में क्या पका है? बाबा ने अम्मा की बात काट कर अनीसा को आवाज दे डाली। अम्मा नागवारी से चादर ओढ़ कर बाहर की सिमत बढ़ गईं। बाबा भी मुस्कुराते हुए पीछे चले आए। अनीसा, दरवाजा अच्छी तरह बंद कर लो और कोई आए तो मत खोलना। उसने पलट कर अनीसा को नसीहत की। सादिया भाभी की फैमिली से उनकी दूर की रिश्तेदारी थी। खानदान की किसी शादी में ही अम्मा ने सादिया को देखा था और उन्हें वो बहुत अच्छी लगी थी। चंद ही दिनों में मालूमात करवा के वो रिश्ता लेकर पहुंच गईं। असद भाई भी लाखों में एक थे, नेक सुलझे हुए और फिर अच्छी पोस्ट पर। सादिया वालदैन की इकलौती थी। नाज़ुनाम में पली असद भाई और सादिया का जोड़ बेहतरीन था, ये अम्मा का कहना था। सो मंजूरी हो गई और चंद ही हफ्तों बाद अम्मा ने बाकायदा रस्म करके असद को सादिया से बांध दिया। असद भाई को भी सादिया पसंद आई थी। यूं दोनों फरीक मुतमईन थे। सादिया भाभी को हल्का सा टेम्परेचर था, बिस्तर में घुसी बैठी थी। वो बेतकल्लुफी से उनके साथ ही घुस गई। तुम्हारे भैया का फोन नहीं आया दो दिन से, खैरियत तो है ना? उन्होंने छूटते ही पूछा था। वो हैरान हुई, क्या भैया रोज फोन करते हैं भाभी को? मगर क्यों? भैया तो ठीक हैं, क्या आप इसी वजह से बीमार हुई हैं? बज़ाहिर सादगी से पूछा।
नहीं तो वो माथे पर हाथ रखकर हंस दी। वो नाराज हो गए हैं, धीमे से कहा। मगर क्यों? आप तो इतनी अच्छी हैं, आपसे नाराज क्यों कर हुआ जा सकता है? और फिर भैया तो किसी से लड़ते भी नहीं। उसने भाई का दिफा किया। असल में मैंने बदतमीजी की थी, गलती मेरी ही थी, मगर गुस्से में आकर मैं भी गलत सलत बोल गई। वो भी खूब बिगड़ गए। उन्होंने एतराफ किया। तो आपको सॉरी कर लेना चाहिए थी। इतनी बार फोन किया है मगर वो मिलके नहीं दे रहे। बहरहाल तुम मेरी तरफ से माजरत करना, कम अज कम फोन तो अटेंड करें वो। हाँ कहूंगी। वो गहरी सोच में गुम हो गई थी। पता नहीं वालदैन के आपस में क्या बात हुई थी। तमाम रास्ता अम्मी अब्बू के डिस्कस करने के बावजूद उसके पल्ले कुछ नहीं पड़ा था। वो तो मुसलसल इसरार के बारे में सोच रही थी। कितने दिन हो गए थे उन्हें गए हुए और उन्होंने एक खत तक ना भेजा था। और कुछ ना सही अपनी खैरियत ही लिख भेजते या फिर उसकी पूछ लेते। आखिर कोई एक नरम रोमानी सा रिश्ता था उनके दरमियान। वो खामखा अपना मुवाजना दूसरों से करने लगी। नाजिया का मंगेतर, उसकी सहेलियों के महबूब, सादिया भाभी और भैया, कैसी रंगीन जिंदगी थी उनकी और वो कैसी फीकी बदमजा जिंदगी गुजार रही थी। जिंदगी को रंगीन बना देने वाला एक जुमला भी तो नहीं था उसके पास। उसे गुस्सा आने लगा, चिढ़ होने लगी खुद से, इसरार से, दोनों के बीच बंधे रिश्ते से। वो बेतरह उलझ कर रह गई। उस रोज सायका ने पूछ लिया, वो कोई मुनासिब जवाब न दे सकी। पता नहीं सायका, मगर कुछ कुछ है जरूर, मेरी जरूरत जो पूरी नहीं हो पा रही। एक गुस्सा बढ़ता जा रहा है मेरे अंदर। यार मैं मैं इसरार ने कभी रिश्ते के हवाले से कुछ नहीं कहा। मेरी उम्र का तकाजा है। मेरा जी चाहता है कि दिन में किसी की बातों की खुशबू मेरे संग हो तो रात में आंखों में उतरती नींद का रंग धनक सा, मगर यहाँ तो कुछ भी नहीं है, एक जुमला तक नहीं। मुझे लगता है जैसे कुछ हो जाएगा। वो हद से ज्यादा टेंस थी। कुछ नहीं होगा, सायका ने उसके हाथ थाम कर तसल्ली दी। असल में तुम हो ही खासी हसास, और फिर सितम ये कि रोमानवियत पसंद भी। इसरार भाई भी बेकसूर हैं, वो मेच्योर आदमी हैं, इस तरह की हरकतों को अच्छा नहीं समझते होंगे, वरना मुझे यकीन है वो तुम्हें तुमसे ज्यादा चाहते होंगे और वो तमाम बातें उन्होंने अच्छे वक्त के लिए संभाल कर रखी हैं। वैसे एक और काम भी हो सकता है, तुम उन्हें खुद ही खत क्यों नहीं लिख देती? शायद इसी तरह वो तुम्हें कुछ लिख भेजें और तुम्हारे तड़पते दिल को करार आ जाए। सायका ने उसे समझाने के साथ साथ मशवरा भी दिया और सायका का मशवरा उसके दिल को लगा था। तभी तो अगले रोज जाकर मुमानी से इसरार का पता ले आई थी बातों बातों में, और तमाम रात उसने एक खत लिखने में गुजार दी। सारे कमरे में कागज बिखरे पड़े थे, मुड़े तुड़े फटे हुए, और वो ढंग से एक लफ्ज भी न लिख सकी थी।
अभी तक अलकाब तो लिखा न था, मजीद पेशरफ्त क्या होती? वो तो यही समझ नहीं पा रही थी कि आखिर उसे मुखातिब किस तरह किया जाए। इसरार जी, उसने फिर नए कागज पर लिखा, मगर नहीं, वो इतने मेच्योर हैं, ये कुछ अच्छा नहीं लगता। कागज फाड़ कर फिर फेंक दिया। आखिर बड़ी मुश्किल से सिर्फ एक जुमला फुल स्केप पेपर पर लिखा, आप कैसे हैं, और पोस्ट कर दिया। दिन तवील और रातें बेकरार हो गईं। पता नहीं उसे खत लिखना भी चाहिए था या नहीं। सोच सोच कर वो अधमुई होती जाती और पता नहीं वो जवाब देंगे या नहीं। ये सोच ज्यादा बायस से आजार होती। हर आहट पर चौंकना, शायद पोस्टमैन आया हो, उसकी आदत बन गई थी। फिर एक दिन अम्मा उसकी बेचैनी महसूस करके पूछ बैठी, किसी का इंतजार है क्या? और वो बौखला कर नफी में सर हिलाने लगी। इसरार ने खत का जवाब नहीं दिया था। एक मायूसी की लहर उसकी रगोपै में सरायत कर गई। अब ऐसी भी क्या संजीदगी, बंदा जज्बात तो यकसा ही रखता है ना। और फिर ऐसे डल बंदे के साथ जो मुस्कुराए भी सोच सोच कर जिंदगी का सफर कैसे तय होगा। बस उनमें अंडरस्टैंडिंग है ही नहीं। पहली बार बगावत ने सर उभारा, जिसका सर उसने कुचला नहीं बल्कि बेपरवाह होकर उस नाग को झूमता देखने लगी, जो जाने क्या क्या डस जाता। फिर भैया की शादी तय हो गई। मसरूफियात इतनी बढ़ी कि कुछ दिनों को तो वो इसरार और खुद को भूल ही बैठी। अम्मा के साथ रात गए तक बाजारों के चक्कर, कभी सादिया के यहाँ कपड़ों का नाप लेने के लिए, कभी जूतों की खरीदारी के लिए। अम्मा सब कुछ सादिया की मर्जी से ही तैयार कर रही थीं और ये भी इत्तेफाक ही था कि शादी से एक रोज पहले इसरार आ गए। वो सब मेहंदी ले जाने को तैयार थीं। वाइट कामदार सूट में अनुशे का रूप खिला पड़ रहा था। वो अभी अभी तैयार होकर बाहर आई थी। राहिला ने गजरे मंगवाने का जिम्मा लिया था और वो उसे ही ढूंढने गेट की सिमत आई थी और उसी वक्त इसरार ने अंदर कदम रखा था। इसरार लबों पर बेनाम सी हैरान जुम्बिश हुई थी। वो सीने पर हाथ रखे एक टुक उसे देख रही थी। कैसी हो नोशी? वो उसके करीब खड़े पूछ रहे थे और उसकी आंखों में ढेर सारा पानी उतर आया। यही एक नन्ही सी बात महीनों पहले उसने भी पूछी थी, जिसका जवाब तक न आया था। वो उन्हें नजरअंदाज करके मुड़ गई। जब वो कोई जवाब देना पसंद नहीं करते तो मैं भी जवाब नहीं देती। उसके यूं मुड़ जाने पर एक मुस्कुराहट ने लबों का अहाता कर लिया। उसके पीछे चलते चलते वो अंदर पहुंचे तो सब लड़कियों की चीखें निकल गईं। इसरार, अल्लाह इसरार, आप कब आए? जैसी आवाजों से सारा हॉल गूंज उठा। यकीन करो एयरपोर्ट से सीधा यहीं आ रहा हूँ, वो भैया के गले लगते हुए बोला। शुक्र है तुम आए तो हो, मैं तो सोच रहा था एक दोस्त बनाने का कितना नुकसान उठाना पड़ता है। भैया हंसे।
अरे तुम्हारी शादी पर तो मैं जैसे भी आ सकता था, ये तो सोचना भी नहीं कि मैं तुम्हारी कोई खुशी मिस करूंगा। वो अभी तक लिपटे खड़े थे। मुअज़्ज़िज़ हज़रात, अगर नागवार ना गुजरे तो इन माओं का भी ख्याल कर लिया जाए जो कब से इंतजार में खड़ी हैं। मुमानी ने शोखी से कहा तो वो उनकी तरफ पलट गए। अनुशे दूर कोने में खड़ी बस उसे देख रही थी। लो भाई अनुशे, तुम्हारी तैयारी की कीमत वसूल हो गई, राहीला उसके करीब आते हुए बोली। उसने मुंह बसूर लिया। मैंने किसी के लिए तैयारी नहीं की थी, तुम चलो उठाओ सारा सामान। और गजरे कहाँ हैं? दिल में लड्डू फूट रहे हैं और ऊपर से कैसे बन रही हो तुम? राहिला उसके यूं बोलने पर बुरा मान गई। वो खामोशी से आगे बढ़ गई। राहिला बड़बड़ाने लगी, पता नहीं मौसूफा का दिमाग अर्श पर ही क्यों रहता है, किसी को खातिर में ही नहीं लाती, पता नहीं किस चीज का जोम है इसे। सारी लड़कियां जिस वैन में बैठी, इत्तेफाक से उसकी ड्राइविंग इसरार के जिम्मे थी। लाख उन्होंने शोर मचाया कि वो अभी आए हैं, थके हुए हैं, मगर भैया ने ये कहकर खामोश करवा दिया कि वो जहाज को ना तो कंधों पर उठा कर लाए हैं और ना ही धकेलते हुए, फिर थकावट कैसी, और यूं भी दोस्त की शादी पर इतना भी ना किया तो दोस्ती कैसी। पक्के ब्लैकमेलर हो तुम। उन्होंने भैया के बाल बिगाड़ते हुए चाबी उनके हाथ से ले ली और अब ड्राइविंग सीट पर बैठे लड़कियों की राह देख रहे थे जिनकी आमद ही न हो पा रही थी। रह रह कर याद आ रहा था कि कुछ अंदर रह गया है। अब वो जाने क्या था कि बारी बारी सबके अंदर जाने के बावजूद मिल के नहीं दिया था। चलें, थक हार कर उन्होंने खुद ही पूछ डाला। हाँ चलें। और फिर उन्होंने इग्निशन में चाबी घुमाई ही थी कि एक चीख उभरी। क्या हुआ? वो घबरा गए, पीछे मुड़कर पूछा। इसरार भाई, हम डफली घर भूल आए हैं, प्लीज एक मिनट, मैं अभी आई। फरीहा उठकर निकल भागी। उफ मेरे खुदा, उन्होंने थक कर हाथों पर सर गिरा लिया। छोटी छोटी सी बातों पर वो चीखम धाड़ मचाती हैं ये लड़कियां कि अगले बंदे के हाथ पैर फूल जाते हैं। डफली समेत फरीहा की आमद हुई और उन्होंने मजीद ताखीर किए फौरन गाड़ी स्टार्ट कर दी। हालांकि पीछे से मुसलसल आवाजें दी जा रही थीं, यार ये ढोलक क्यों खामोश है, इतना तवील रास्ता ऐसे तो नहीं कटेगा। बीना ने ढोलक अपनी सिमत घसीटी। वेख तेरा प्यार मैनू मिलिया, और सब ने फौरन तान लगाई और वैन मिली जुली आवाजों से गूंज उठा। वो सब एक सुर में गा रही थीं। था तो शोर, मगर इसरार को बुरा नहीं लग रहा था। अरे वो गाओ, घर आया मेरा परदेसी, किसी ने कहा, मगर वो तो सिर्फ नोशी को आता है, वो जो लंबी तान लगती है ना, आ मुझसे नहीं लगती, बीना ने कहा तो वो सब अनुषे की तरफ देखने लगी। और फिर इस वक्त तो मौका भी है, दस्तूर भी है। राहिला की जबान में हमा वक्त खुजली रहा करती थी। हे हे, सबने शोर मचा दिया। कोई मौका और दस्तूर नहीं, मैं सिर्फ इसलिए गाऊंगी कि मेरे भैया की शादी है। उसने बीना से ढोलक ली और उस पर थाप दी। घर आया मेरा परदेसी, प्यास बुझी मेरी अखियन की। उसकी सुरीली आवाज बिखरी। इसरार ने एकदम ही पीछे मुड़कर देखा। गाड़ी लड़खड़ा गई। जादू चल गया है, राहिला ने आगे की तरफ मुंह करके कहा। इसरार के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। अब दिल तोड़ के मत जाना, रोती छोड़ के मत जाना। सुन ले इसरार भाई, राहिला ने फिर इसरार के कान में मुंह घुसेड़ा। कसम तुझे मेरे आंसुअन की, घर आया मेरा परदेसी। ढोलक की थाप और आवाज की कोमलता मिलकर एक जादुई सा तासुर बना रही थी। तू मेरे मन का मोती है, इन नैनन की ज्योति है, याद है मेरे बचपन की, घर आया मेरा परदेसी। राहिला जोर से हंस पड़ी। याद है मेरे बचपन की, याद है मेरे बचपन की, याद है मेरे बचपन की। उसके रिकॉर्ड की सुई एक ही जुमले पर अटक गई। मरो तुम, जबान चलाए बगैर तो रह ही नहीं सकती तुम। अनुषा ने मारे गुस्से के ढोलक परे लुढ़का दी। माशाअल्लाह से आवाज में बड़ी सुंदरता है, क्या कहीं से बाकायदा सीखा है? इसरार ने पूछा था और उसे ये भी मजाक ही महसूस हुआ। जी नहीं, मेरा मीरासियों के खानदान से कोई ताल्लुक नहीं, वो सुलग कर बोली। पता नहीं उसे गुस्सा किस पे आ रहा था। ऐसे क्यों बोल रही हो, इसरार भाई क्या सोचेंगे? बीना ने हौले से सरगोशी करके उसे समझाया। ये कुछ नहीं सोच सकते, सोचने को कुछ नहीं है इनके पास, वो बड़बड़ाई, मगर बड़बड़ाहट इतनी वाज़ेह जरूर थी जो कि इसरार के कानों में बखूबी पहुंच गई थी और वो चौंक से गए थे। अनुषे का ये लहजा, ये अंदाज क्या कुछ बदल रहा है या फिर बदल चुका है जो वो यूं। उन्होंने मिरर में से देखा। अनुषे के चेहरे पर बेजारी वाज़ेह तौर पर मौजूद थी। वो बेतरह से उलझ गए। क्या वो इस बात पर खफा है कि उन्होंने उसके खत का जवाब नहीं दिया? एक सोच उनके जहन में उभरी, यकीनन यही बात होगी। मगर जाने क्या हुआ, रात मेहंदी से वापसी पर उन्होंने पोपो से कह दिया, अनुषे को मना कर दें मुझे खत ना लिखा करे। और अम्मा हैरान हैरान सी अनुषे के कमरे की तरफ बढ़ गईं। झांक कर देखा तो वो सो चुकी थी। वो वैसे ही सोच में गुम वापस पलट आई। अनुषे को क्या सूझी खत लिखने की? वो इस भंवर से निकल नहीं पा रही थी। इसरार की अम्मी से तस्करा किया तो वो हंस पड़ी। वो कदरे आजाद ख्याल वाकया हुई थी। आपा, आप भी कितनी नादान हैं। भाई अनुषा और इसरार एक दूसरे के मंगेतर हैं। अगर इस रिश्ते के हवाले से उसने खत लिख भी दिया तो क्या बुरा किया? इसरार तो पागल है, ऐसी नजाकतों को समझता ही नहीं। ऐसी कोई बुरी बात नहीं की अनुषे ने, आप दिल पर ना लें। अम्मा ने दिल पर तो ना लिया इस बात को, मगर इसरार की हिदायत के पेश नजर मौका मिलते ही अनुषे से कह दिया। इसरार कह रहा था कि तुमने उसे खत लिखा। वो जो बड़े इन्हमाक से नेल पॉलिश लगा रही थी, अम्मा की बात पर चौंक कर सीधी हुई और उसके कुछ बोलने से कबल ही उन्होंने अगला फरमान जारी कर दिया और उसने कह दिया है कि अनुषे को मना कर दें। अम्मा तो कहकर चल दी। उसके दिमाग में चक्कर चल गए। क्या समझते हैं इसरार उसे? क्या वो कोई ऐसी वैसी लड़की है? और फिर उसने कौन सा किसी गैर को खत लिखा और खत में कोई गलत बात लिखी जिसका चर्चा उन्होंने इस कदर कर दिया? उसके दिल में गिरा सी पड़ गई और इसरार से वो मुकम्मल तौर पर बदज़न हो गई। तभी तो उसने इसरार को भरपूर तरीके से नजरअंदाज किया। इसरार का जी चाह रहा था उससे बातें करने को। कई बार वो मुस्कुराहटें बिखेरती उनके करीब से गुजरी थी और उनका जी चाहा उसे रोक कर कहें, अनुषे आज तुम बहुत प्यारी लग रही हो, हमेशा से बढ़कर। मगर वो तो जैसे उन्हें ही लिफ्ट नहीं करवा रही थी। जाने वो कौन था जिसके पास खड़ी वो बेतहाशा हंस रही थी। उन्होंने करीब से गुजरती बीना से कहा कि वो अनुषे को इधर भेजे। बीना ने पैगाम पहुंचा दिया, जिसे सुनकर उसने ना तो उधर देखना जरूरी समझा और ना ही बीना को जवाब देना, बल्कि उसी लड़के के हमरा अंदर की तरफ चल दी। इसरार का रुआ रुआ सुलग उठा, रुखसती का शोर उठा था। वो दूल्हा के करीब से उठकर जरा पीछे हटकर खड़े हो गए। फैसल आइएगा जरूर, नैना को साथ लेकर। कमाल है, हमें खबर ही नहीं कि आप हमारे पड़ोस में रहते हैं। अनुषे की चहकती आवाज थी। उन्होंने पलट कर देखा, कुछ ही फासले पर वो खड़ी थी। खबर तो रखने से ही मिला करती है ना, हमें देखिए, एक झलक ही तो देखी थी आपकी और फिर आपकी खूब खबर रखी। जवाबन फैसल साहब ने भरपूर मुस्कुराहट निछावर की थी। खैर बातों में आपसे जीतना मुश्किल है, अनुषे हंसी। इसरार से वहां खड़े रहना दुभर हो गया। वो फौरन वहां से हट गए। अनुषे ऐसा क्यों कर रही थी, उनकी समझ से बालातर था। अगले दिन वलीमे की तकरीब में भी उसका रवैया बदस्तूर था और तब वो बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो गए। क्या अनुषे उन्हें पसंद नहीं करती? कम अज कम उसके रवैये से तो यही साबित हो रहा था। शादी के हंगामे खत्म हुए तो दावतों का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। लंबा चौड़ा खानदान था, इसलिए आए रोज कहीं ना कहीं दावत होती। इसरार के घर तो वो सभी मदऊ थे। उस रोज अनुषे भी बड़े एहतमाम से तैयार हुई। सादिया भाभी उसे देखकर मायने अंदाज से मुस्कुराई। ओहो, कत्ल करने के इरादे से जा रही हो?
नहीं भाभी, ऐसी कोई बात नहीं, उसने मुस्कुराकर आईने में अपना जायजा लिया। एक बात तो बताओ, वो एकदम संजीदा हो गई। बुरा मत मानना, मगर इतने दिनों में मैंने एक बात नोट की है। तुम और इसरार एक दूसरे से खिंचे खिंचे से हो। क्या कोई नाराजगी का सिलसिला है? नाराजगी? वो जोर से हंस दी। मगर नाराजगी क्यों होगी? आपने ये नहीं नोट किया कि हमारे दरमियान ऐसा कोई सिलसिला ही नहीं है जिसमें नाराज होना और फिर मनाने का अमल होता है। क्या तुम्हें इसरार पसंद नहीं है? बहुत मोहतात रहकर उन्होंने पूछा था। अंदर आते इसरार के कदम थम गए। क्या कहेगी वो? नहीं, एक सर्द सा पत्थर जवाब आया और कांच की मानिंद इसरार के वजूद के टुकड़े इधर उधर बिखर गए। नहीं, उन्होंने सर को जोर से झटका। शायद उन्होंने गलत सुना हो, शायद उसने उस नहीं के बाद कुछ और भी कहना हो या कहा हो। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, इसरार मुझे पसंद है। ये तो वैसे ही वक्ती नाराजगी है, वरना मैं इसरार को नापसंद कैसे कर सकती हूँ। मगर अंदर तो उस नहीं के बाद मुकम्मल खामोशी थी, जामिद सन्नाटा, जिसे सादिया की आवाज ने तोड़ा था। अरे इसरार भाई, आप वहां क्यों खड़े हैं, कब आए? और वो चौंक गए। एक नजर बेनियाज बनी अनुशे पर डाली और जबरदस्ती की मुस्कुराहट चेहरे पर सजा कर बोले, अभी जब आपने देखा। असल में अम्मी ने भेजा था मुझे कि आपको लेकर आऊं। कन्वेंस प्रॉब्लम तो नहीं है ना कोई? तो फिर चलें। खासा बेरब्त से बोल रहे थे। हाँ, मैं तो बस तैयार ही हूँ, वो भी तैयार हैं। अम्मा जी का पता कर लें। उन्होंने पर्स उठाकर दुपट्टा शाने पर लटकाया और मुड़कर अनुशे की तरफ देखा। वो भी तैयार थी, सोट खड़ी हुई। जब वो सहन में आए तभी दीवार पार से आवाज आई, अरे अनुशे, कितने दिन हो गए तुम घर नहीं आई, खैरियत तो है? हाँ नैना, खैरियत ही है, आज आऊंगी शाम में, घर पर ही रहना। उसकी आंखों की चमक इसरार से छुपी न रही थी और फैसल का चेहरा निगाहों में घूम गया था। फिर ये कि इसरार जितनी बार भी दिल को बहलाने की खातिर कि शायद ऐसा ना हो अनुशे की तरफ गए, उधर वही बेनियाजी का सिलसिला था। उन्हें देखते ही या तो वो दीवार पर खड़ी होकर नैना से बातें करने लगती या नैना पहले से ही मौजूद होती और उन दोनों की बातों का लामतना ही सिलसिला जारी रहता। अम्मा कहे जाती, लड़की उठकर इसरार के लिए चाय बना दे, उसे खाना दे दे, मगर वो एक कान से सुनती दूसरे से उड़ा देती। उसे अब इसरार से क्या दिलचस्पी थी? उस पत्थर और बेहिस शख्स से सर टकराने से क्या हासिल होता?
इसरार की छुट्टी खत्म होने को थी। मामू को एक बार फिर उनकी शादी का ख्याल आया और वो अम्मा पर दबाव डालने लगे। घर में शादी का जिक्र छिड़ा और अनुशे के इल्म में भी ये बात आ गई। सादिया भाभी ने उसकी राय चाही और उसने साफ इनकार कर दिया। मुझे अभी शादी ही नहीं करना। मगर क्यों? बस नहीं तो नहीं। वो बेनियाजी से कंधे उचकाकर पेंटिंग मुकम्मल करने में मशगूल हो गई। उन्होंने उसका जवाब अम्मा तक पहुंचाया और हस्बे मामूल वो सीख पा हो गई। बाप ने आजादी दे रखी है, दीदा हवाई हो गई है लड़की, कैसे सर झाड़ मुंह पहाड़ शादी से इनकार कर रही है। महारानी ने कोई वजह तो बताई होगी। और भाभी की शामत आमाल कि उन्होंने सच उगल दिया। वो इसरार को पसंद नहीं करती शायद। और अम्मा का रद्द अमल कतई गैर मुतवक्का था उनके लिए। उनके फरिश्तों को भी इल्म होता कि उनकी इतनी सी बात पर यह हंगामा खड़ा होगा, वो कभी भी न बोलती, चुप रहती। अम्मा ने ले दे के सारा इल्जाम सादिया भाभी पर धर दिया। ये सारी पट्टी तुमने पढ़ाई है सादिया इसे, वरना उसके मुंह में तो जबान ही नहीं थी। क्या सब स्पाक दिखलाए हैं तुमने इसे कि लड़की ने यूं पट से इनकार कर दिया। सादिया भाभी हवनक बनी अम्मा की तरफ देख रही थी कि ये क्या हो गया। एक जरा सी अनुशे की पसंद नापसंद की बात ही तो की थी, क्या कयामत आ गई। उसके बाद अम्मा ने बाकायदा सादिया भाभी के खिलाफ महाज खोल लिया। अब्बा ने नामुनासिब तौर पर मामू को समझा दिया कि इसरार तालीम मुकम्मल करके वापस लौट आए तो शादी कर ही देना है। मगर अम्मा के सीने में जो आग लगी थी उसने तो गोया उनका तन मन जला कर रख दिया था और उस आग से सादिया भाभी किसी तौर पर महफूज नहीं रही थी। उठते बैठते लड़की बिगाड़ने के ताने मिलते, उनकी आजाद ख्याली पर बाआवाज बुलंद ख्याल आराई होती। ऐसे में अनुशे सिवाय भाभी की अश्क शोई के और कुछ न कर सकती कि अम्मा के आगे बोल कर तो बात को मजीद बिगाड़ने वाली बात होती और वो ऐसा नहीं चाहती थी। वो तो दुआएं मांगा करती, अल्लाह करे इसरार वहीं शादी कर लें और उसकी जान छूट जाए। वैसे भी उसके दिल में जो नरम एहसासात थे उनका धारा अब मुड़ चुका था। अब वो फैसल के हवाले से सोचती, उसके ख्वाब बुनती। नैना के घर उसका बहुत ज्यादा आना जाना था। अम्मा को खटका तो करता मगर वो इस मौजू पर खामोश ही रहती। नैना के बहाने वो कितनी कितनी देर उनके यहाँ बैठी रहती, हत्ता कि फैसल कॉलेज से आ जाता। फिर नैना बहाने से उठ जाती और वो दोनों दुनिया माफिया से बेखबर होकर बातों में मशगूल रहते। मुझे डर है अनु, तुम्हारे घर वाले तुम्हारी शादी इसरार से ही करेंगे। फैसल अक्सर खौफजदा हो जाया करता और तब कुछ लम्हे के लिए वो भी खौफ की वादी में उतर जाती। जाहिर था बचपन की मंगनी थी और फिर खानदान बिरादरी का मामला था। महज उसके कह देने से रिश्ता खत्म नहीं हो सकता था। फिर वो इतनी बहादुर भी न थी कि अम्मा से या अब्बा से साफ अल्फाज में कह सकती कि वो इसरार से नहीं फैसल से शादी करना चाहती है। भाभी से कह नहीं सकती थी कि वो तो पहले ही उसकी वजह से जेर अताब थी।
मससात ये हुआ कि भाभी की खाला अपने बेटे शहरोज के लिए उसका रिश्ता लेकर आ गईं। बेचारी बेखबर थी अनुषे और इसरार की निस्बत से। शहरोज ने सादिया की शादी पर ही उसे देखा था और उसे ये कदरे मगरूर सी लड़की बेहद अच्छी लगी थी और बमुश्किल अपनी ममा को मनाकर उनकी तरफ भेजा था। मगर आगे से जो पजीराई हुई अम्मा के हाथों, उसने शहरोज का दिल तोड़ा तो तोड़ा, खुद अनुषे भी अम्मा से बदजन हो गई। आखिर उन्हें यूं हर आए गए की बेइज्जती करने की क्या जरूरत थी? आराम से मुनासिब अल्फाज में भी तो मना किया जा सकता था। लेकिन अम्मा को तो सादिया भाभी और उनके तमाम रिश्तेदारों से अल्लाह वास्ते का बैर था। शहरोज की वालदा की तबीयत साफ करने के बाद उनकी तोपों का रुख सादिया भाभी की तरफ हो गया। तो ये वजह थी अपने भाई के लिए राहें हमवार की जा रही थी। कान खोलकर सुन ले सारे, अनुषे की शादी होगी तो सिर्फ इसरार से, बाकी सब ये ख्याल दिल से निकाल दें। सादिया भाभी खामोशी से ये भी सह गईं कि कुछ कहकर वो मजीद माहौल खराब नहीं करना चाहती थीं। यूं भी अब तो उनको बर्दाश्त से ज्यादा काम लेना था कि अब वो तन्हा नहीं थीं। दो नन्हे नन्हे बच्चों का भी साथ था। उनकी महफूज पनाहगाह का मसला था और वो किसी तौर पर भी ये पनाहगाह खोना नहीं चाहती थी। मगर अम्मा ने तो शायद तहैया कर लिया था, अब वो उन्हें इस घर में टिकने नहीं देंगी। हालांकि बात अब भी हमेशा की तरह अनुषे ही की थी। फैसल ने अनुषे से कहा था कि वो घर वालों को मना ले ताकि वो अपने वालदैन को उनके घर भेज सके, और अनुषे ने निहायत डरते डरते अम्मा से बात की थी। अम्मा, वो नैना के वालिद आप लोगों से मिलना चाहते हैं। क्यों? अम्मा की खश्मगी नजरें उस पर गड़ गईं। वो गड़बड़ा गई। असल में अम्मा, नैना के भाई। बात पूरी होने से कबल ही अम्मा चिल्ला उठी। तो ये चक्कर था, ये घंटों नैना के यहाँ बैठना और ये सादिया आते ही नहुसत फैला दी सारे घर में। कौन सी बुरी खड़ी थी जब मैंने इसको घर लाने का फैसला किया। तबाह कर दिया इसने मेरी लड़की को। तुझ पे अल्लाह की मार सादिया, तबाह कर दिया तूने हमारा घर। अनुषे खामोश ही रह गई। उसी वक्त नैना आई थी और अम्मा की जबानी फैसल का तस्करा सुनकर वो सीधी अनुषे के पास आई थी। क्या बात है, फैसल का तस्करा कहाँ से आ गया बीच में? अनुषे ने कोई जवाब नहीं दिया। अम्मा की नजर नैना पर पड़ी तो सादिया को भूल गई। सुन ले लड़की, हम शरीफ लोग हैं, ऊंचे नसब वाले। खानदान बिरादरी से बाहर शादी करना नीच खानदानों का काम होता है। आज के बाद कभी भी हमारी बेटी पर इस नीयत से नजर ना डालना। हाँ, नैना ने सुना तो पहले हैरान हुई, फिर जैसे सारी बात समझ गई।
आप किस भूल में हैं खाला? हमारे यहाँ भी ऐसा कोई रिवाज नहीं। आपकी बेटी की अपनी गलत फहमी है ये, वरना फैसल भाई की मंगनी तो पिछले हफ्ते ही मेरी कजन से हुई है और माशाअल्लाह से वो बहुत अमीर लोग हैं, हमारे स्टैंडर्ड के। जवाबन वो भी तनतने से उनके मुंह पर तमाचा मार गई। जाते जाते एक तमस्खुर भरी नजर अनुशे पर डाली थी। उसकी एक नजर में वो सब कुछ था जिससे आज तक वो अनजान रही थी। फैसल और नैना दोनों ने मिलकर उसे धोखा दिया था, उससे मुसलसल झूठ बोलते रहे थे। लो, ये थी औकात, वो मुंह पर कह गई। और तू है कि बगैर परों के हवा में परवाज करने को तैयार थी। हाँ, लड़की अपनी औकात में रहना ही अच्छा है। और उसकी आंखों में सावन रुत उतर आई। ऐसे बरसी ऐसे बरसी के सब कुछ जल थल हो गया। जज्बे कोई खेलने के लिए होते हैं, ये तो संभाल संभाल कर रखने के लिए होते हैं। फैसल ने उसे बेवकूफ बनाया और नैना ने औरत होकर अपने भाई का, एक मर्द का भरपूर साथ दिया। कितने दिन हो गए थे उसे अपने आप से लड़ते, खुद को लान-तान करते, नैना के किरदार को सोचते। फैसल तो चलो मर्द था, फ्लर्ट कर सकता था, मगर नैना तो एक औरत थी, उसने ऐसा क्यों किया? वही तो थी जो आकर कहा करती, फैसल भाई को माहौल बहुत उदास उदास लग रहा है, तुम्हें याद कर रहे हैं, और वो सब काम छोड़ छाड़ कर चल पड़ती। जब वो बैठी होती और फैसल चला आता तो नैना फौरन वहां से उठ जाया करती, उन्हें तन्हा छोड़कर वो घर के काम निपटाया करती और आते समय जब वो नैना से दबा दबा शिकवा करती तो वो हंस पड़ती। मुझे क्या शौक है कबाब में हड्डी बनकर बैठने का, ना बाबा। वो कानों को हाथ लगाती, फिर उसके साथ लगकर सरगोशी करती। ईमान से कहना, क्या मेरा बैठना तुम्हें अच्छा लगता है? नहीं ना। और अनुशे सुर्ख चेहरा लिए चली आती। क्या था वो सब? क्या ये सारा कुछ प्लानिंग के तहत हुआ था? वो भाई की शरीक कार थी। उसे महसूस होने लगा जैसे उसके साथ किसी मर्द ने नहीं बल्कि औरत ने फ्लर्टेशन की हो। कैसी अजीब बात थी, कितना अनोखा वाकया। दिनों वो कमरे में बंद रही। अम्मा ने भी उसे कुछ न कहा, न बाहर बुलाया। तीनों वक्त का खाना अनीसा उसके कमरे में पहुंचा जाया करती। कभी वो चंद निवाले जहर मार कर लेती, कभी यूं ही लौटा देती। जब उसकी रूटीन में कोई फर्क न पड़ा तो अम्मा ने अंदर झांका। कब तक सोग मनाती रहेगी? वो तो मरन जोगे जा भी चुके। निकल आप कमरे से बाहर। तब वो कमरे से बाहर निकली, मगर बाहर भी वही सन्नाटा था, वैसी ही खामोशी। भाभी नजर आई ना बच्चे। तब उसने अनीसा से पूछा, भाभी कहाँ है? अनीसा पहले तो खामोश रही, फिर आहिस्ता से गोया हुई, भैया और भाभी यहाँ से चले गए हैं। क्यों? वो चौंकी। अम्मा ने लड़कर उन्हें निकाल दिया। मगर क्यों? क्या अब्बा ने भी मना नहीं किया? वो शदीद सदमे से दो चार हुई थी। आपको तो पता है अब्बा कब बोलते हैं, और अगर बोलें भी तो सुनता कौन है। उस रोज नैना के जाने के बाद रात अम्मा ने खूब हंगामा किया। सारा इल्जाम भाभी के सर पर रखा और उनसे कहा कि वो इसी वक्त अपने मैके चली जाएं। अब्बा ने समझाने की कोशिश की, भैया तो घर पर थे ही नहीं। अब्बा लड़ाई कम करने की गर्ज से भाभी को मैके छोड़ आए। भैया रात गए लौटे। जब उन्हें सारी सूरत हाल का पता चला तो उसी वक्त सामान उठाकर चले गए। कमाल है, आपको पता नहीं चला? इतना तो हंगामा था उस रात। हाँ, उसे पता नहीं चला था कि उससे कहीं बढ़कर हंगामा उसके अंदर बरपा था। वो तो खुद तूफान में घिरी हुई थी। बाहर कैसा शोर था, उसे क्या खबर। और नैना, ना चाहते हुए भी उसने पूछ डाला। नैना आई थी, दो रोज हुए, कह रही थी वो कहीं और शिफ्ट हो रहे हैं, आपसे मिलने आई थी, मगर अम्मा ने खूब सुनाई। कल वो चले गए यहाँ से। क्या कुछ हो गया था चंद दिनों में, और वो बेखबर पड़ी एक ही तुक मनाती रही। उसी शाम भैया आए उनसे मिलने। अम्मा उन्हें देखते ही कमरे में घुस गईं। वो भैया से लिपट कर खूब रोई। फिर अब्बा चले आए। खाना खाने के बाद वो भैया के साथ ही उनकी तरफ चली आई। उन्होंने किराए पर फ्लैट ले लिया था। तीन कमरों और किचन बाथ पर मुश्तमिल ये छोटा सा बंद फ्लैट, जिसमें सिर्फ एक खिड़की थी जो किचन में खुलती थी। भाभी बहुत प्यार से मिली, सबका हाल अहवाल भी पूछा। फिर रात गए तक उससे बातें करती रहीं। वो तो रात को ही जाना चाह रही थी अम्मा के मूड के पेश नजर, मगर भैया ने रोक लिया। ये भी तुम्हारा घर है, किसी गैर का नहीं। और तब वो खामोशी से बैठी रही, मगर दिल ही दिल में बेहद खौफजदा भी हो रही थी। अम्मा उसके यूं चले आने पर भी खासी खफा हो रही होंगी। मस्तजात ये कि वो रात ठहर भी गई थी। सुबह जाने क्या हो, मारे खौफ के वो ठीक से सो भी न सकी थी। तभी तो सुबह बाहर होने वाली बैल की आवाज पर वो फौरन जाग गई थी। आंखें मलते हुए उसने कुर्सी पर पड़ा दुपट्टा उठाकर कंधों पर डाला, हाथ से कपड़ों की शिकनें दूर की और गेट की तरफ आ गई। दरवाजा खुला, साथ ही कोई अंदर घुस आया। कमाल है, आज तो एक ही बैल पर जाग गई, सोई नहीं क्या आप? दरवाजा फेरते हुए उसने पूछा। मलकजे अंधेरे में गालिबन वो उसे पहचान नहीं सका था। ये लीजिए आपका सामान, दूध, दही, डबल रोटी, जैम की बोतल। हनी कल अचार का कह रही थी, वो भी आ गया। अब आप जल्दी से मुझे एक अदद गर्मा गर्म पराठा बना दीजिए ताकि मैं स्कूल टाइम पर पहुंच जाऊं। इतने में मैं नहा लूं। अपनी ही धुन में बोलता उसकी सिमत देखे हुए उसकी सुने बगैर वो टॉवल उठाकर बाथरूम में घुस गया, जबकि अनुशे पूरी आंखें फाड़े उस छलावे को देख रही थी।
कौन था जो यूं अंदर घुस आया था? यकीनन कोई भाभी का रिश्तेदार होगा, तभी तो ऐसी बेतकल्लुफी का मुजाहिरा हुआ था। और हाँ आपा, आज अंडे हाफ फ्राई कीजिएगा, बिल्कुल पका मत दीजिएगा। बाथरूम से मुंह निकाल कर कहा और उसने टेबल पर से उस अजनबी की लाई हुई तमाम अशिया फौरन उठाई और किचन का रुख किया। पहले तो ख्याल आया भाभी को जगा दे, फिर उनके आराम के ख्याल से उसने खुद ही नाश्ता बनाने का इरादा कर लिया। फ्रिज से आटा निकाल कर किचन में रखा, फिर बेसन पर जाकर हाथ मुंह धोया। पराठा कैसे बनेगा? आटे को हाथ में लिए वो गहरी सोच में गर्क थी। खैर, जैसे तैसे पराठे बन ही गए। रुमाल में लपेट कर एक चूल्हे पर अंडे फ्राई किए, दूसरे पर चाय रख दी। यूं जल्दी जल्दी काम निपटा कर नाश्ता जब उसने टेबल पर रखा तो वो आईने के आगे खड़ा कंघी कर रहा था। वो असल में मुझे पराठे बनाना नहीं आते। झेंपी झेंपी आवाज पर बालों में चलता कंघा रुक गया। बेहद हैरानगी से पीछे पलट कर देखा। सर झुकाए उंगली का कोना मुंह में दबाए वो खड़ी थी। उसने आगे बढ़कर लाइट का बटन ऑन किया। आन वाहिद में रोशनी फैल गई। अनुशे लहजे में बेपाया खुशी मुतरश्शह थी। आप हैं? कब आई? जी? उसकी इस बेतकल्लुफी पर वो हैरान हुई। अरे शहरोज तुम आ गए? भाभी की आवाज आई। मुझे पता ही नहीं चला, रात देर तक जागती रही। दरवाजा किसने खोला? बालों को जूड़े की शक्ल में लपेटती वो इधर ही आ गई। भाभी के आते ही वो अंदर बढ़ी। आपको नाहक तकलीफ हुई, मैं समझा था शायद आपा हैं। सॉरी। वो पीछे से माजरत कर रहा था। वो अनसुनी कर गई। फिर काफी देर तक उसके बोलने की आवाज आती रही। भैया भी उठकर कहीं चले गए, बच्चे स्कूल चले गए, तब कहीं जाके वो भी गया। लो, अभी तो मौसूफ कह रहे थे देर हो रही है। वो अंदर बैठी कुड़ती रही। उसे घर जाना था। अम्मा का गुस्सा उसे हौलाए दे रहा था। भैया तो जानते हैं अम्मा की आदत को, फिर भी जब वो बाहर निकली तो भाभी बर्तन धो रही थी। नाश्ता बनाओ अनुशे? उसे देखकर पूछा। नहीं भाभी, मुझे घर जाना है। वो वहीं पड़ी कुर्सी पर टिक गई। बेचैनी उसके अंग अंग से हुवैदा थी। शहरोज को जानती हो? वही जिसका प्रपोजल आया था। आजकल उसकी ममा बाहर गई हुई हैं, इसीलिए सुबह नाश्ते के वक्त आ जाता है, करीब ही रहता है। वैसे तुम्हें हमारा घर कैसा लगा? वो बड़े इत्मीनान से बातें किए जा रही थीं। अच्छा है, बस अगर हवा और धूप आने लगे तो अच्छा है बहुत। मुझे घर जाना है भाभी, बिलाखिर कह डाला। चली जाना, तुम्हारे भैया शाम को आएंगे तो हम छोड़ आएंगे तुम्हें। मगर मगर वगर कुछ नहीं, आराम से बैठो, बल्कि चलो काम में मेरा हाथ बटाओ। उन्होंने प्यार से डांट कर हक भी जताया। फिर उसने मजीद इसरार न किया। चलो जो होगा देखा जाएगा। वो मुतमईन हो गई या उसने खुद को कर लिया। बहरहाल भाभी के साथ मिलकर दोपहर का खाना बनाया। बच्चे स्कूल से आ गए तो सबने मिलकर खाना खाया। फिर चार बजे के करीब भैया भी आ गए तो उसने जाने की रट लगा दी। भाभी और बच्चे भी तैयार थे। सुनो अनुशे, हमारे जाने से अम्मा खफा तो नहीं होंगी? भाभी ने चलते वक्त पूछा। क्यों? वो अपने ध्यान में थी, फिर जैसे उनकी बात समझकर बोली, कुछ कहा नहीं जा सकता। वो भी खदशों में घिर गई और फिर उसके खदशे सच साबित हुए थे। अम्मा ने भाभी को देखकर खूब शोर मचाया, फिर कमरे में बंद हो गई। वो शर्मिंदा शर्मिंदा भाभी को लेकर अपने कमरे में चली गई। पता नहीं अम्मा को क्या हो गया था जो वो एकदम भाभी के इतने खिलाफ हो गई थीं। उस दिन के बाद भाभी दोबारा उनके घर नहीं आई। हाँ, भैया हफ्ते में दो एक बार जरूर आया करते थे, या फिर पापा के साथ वो अनीसा और जिम्मी भैया के यहाँ चले जाते। सादिया भाभी अम्मा के इस हद तक खराब बर्ताव के बावजूद उनसे बहुत अच्छी तरह पेश आया करती। उन्हीं दिनों इसरार के वापस आने का तज़किरा होने लगा और मामू मुमानी इस बार पक्का इरादा लेकर चले आए। बस अब इसरार की शादी होनी चाहिए, हमें तारीख दें। मुमानी अम्मा के सर हो गईं और इस बार उनका इनकार करने का इरादा भी न था। अनुशे एफए के पेपर देने वाली थी। इसरार के आने तक इम्तिहानात हो जाते। यूं इम्तिहानात के फौरन बाद की तारीख मुकर्रर हो गई। अनुशे ज़हनी तौर पर इस कदर अपसेट थी कि मज़ीद किसी भी नई जिम्मेदारी और वो भी शादी जैसी जिम्मेदारी को कबूल करने पर तैयार न थी। उसने अम्मा से दबे लफ्जों में कहा कि अभी वो उसकी शादी ना करें। जवाबन हस्ब तवक्का उन्होंने उसे डांट कर रख दिया। बेकार उम्मीदों के इंतजार में जिंदगी तबाह करने के हक में मैं नहीं हूँ। वो खामोशी से उठाई। बाबा से बात तो वो कर ही नहीं सकती थी। फिर उसने जाने क्या सोचकर इसरार को खत लिख डाला, जिसमें कोई लंबी चौड़ी बात न थी। पहले की तरह सिर्फ चंद लाइनें लिखी थीं कि वो अभी शादी नहीं करना चाहती, इसलिए वो खुद ही अपने घर वालों को मना कर दें। मगर इसरार ने भी कोई मुस्बत जवाब न दिया। शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। उसके इम्तिहानों के पेश नजर उसे उन तैयारियों से अम्मा ने बिल्कुल अलग रखा। फिर भी वो यकसुई से पढ़ न पा रही थी। छत पर जाकर बैठती तो फैसल लोगों का सहन सामने पड़ता और उसकी जहनी रोक भटक जाती। फलां जगह खड़े होकर फलां वक्त फैसल ने फलां बात कही थी। फिर वो सोचने लगती, इस सारे में झूठ कहाँ था और उसे नजर क्यों ना आया? और पता नहीं लोग झूठ बोलते ही क्यों हैं। बीता वक्त धुंध बनकर आंखों में छा जाता, सारे अल्फाज गटमट हो जाते। वो किताब बंद करके उस पर सर रखे सिसक उठती। ऐसा क्यों हुआ था और उसके साथ ही क्यों? क्या उसने दुनिया से निराला कोई काम किया था? इस उम्र में तो सभी मोहब्बत करते हैं, या फिर उसमें ऐसी कोई खूबी ना थी कि कोई देखने वाला उससे मोहब्बत करता। इसरार उसके मंगेतर थे, मगर उन्होंने इस हवाले से भी कुछ न कहा। फैसल ने अगर कुछ कहा भी तो झूठ, फरेब। सोच सोच कर वो पागल होने लगती। उसकी सुर्ख आंखें देखकर मुमानी कहा करती, लगता है बहुत मेहनत कर रही है अनुशे, वो नजरें चुरा जाती। अम्मा उसकी सुर्ख आंखों की वजह बखूबी समझती थी, मगर बात बनाने की गर्ज से कहती, मेरे सब बच्चों में लायक है अनुशे, बहुत पढ़ाई करती है, आधी आधी रात तक उसके कमरे की लाइट जलती रहती है। और वो हंस देती। आपको क्या पता अम्मा, आधी आधी रात तक लाइट इसलिए नहीं जलती कि मैं पढ़ती हूँ, बल्कि मुझे तो अपने अंदर उतरते अंधेरों से खौफ आने लगा है। लाइट बंद करती हूँ तो आधे अधूरे सपने मुझे डराने आन खड़े होते हैं, हंसते हैं मेरी बेबसी पर, कहकहे लगाते हैं मेरी हालत पर, मजाक उड़ाते हैं मेरा कि मैंने एक औरत से धोखा खाया। फिर तंग आकर उसने सारी किताबें उठाकर अलमारी में बंद कर दी। वो इम्तिहान नहीं दे सकती थी, देती भी तो फेल हो जाती। अम्मा ने पूछा, क्या तैयारी हो गई? और उसने जवाब दिया, मैं पेपर नहीं दे रही। हाँ, मगर क्यों? दो साल की मेहनत बर्बाद। अम्मा ने नागवारी का बरमला इजहार कर दिया। क्या करना है इम्तिहान देकर, करना तो वही हांडी चूल्हा है ना। आप मुझे घरेलू काम सिखाएं, मुमानी बहुत सलीकामंद हैं, मेरे फूहड़पने को बर्दाश्त नहीं करेंगी। बहुत आराम से, इत्मीनान से उसने कहा था। अम्मा ने बेहद हैरत से उसको देखा। फिर दिल ना चाहने के बावजूद वो शादी की तैयारी में कुछ कुछ मसरूफ रहने लगी। जहन बटाने के लिए ये जरूरी था, वरना उसे लगता था फैसल की मोहब्बत और बेवफाई उसे पागल कर देगी। मगर कहाँ, मुस्तकबिल के हवाले से कोई बात छिड़ती, उसकी नजरों में फैसल का सरापा घूम जाता, आंखों में धुंध छाने लगती और वो हंसकर खुद को मसरूफ कर लेती। उस रोज टेलर के यहाँ जाना था। अम्मा अनीसा के साथ जाकर कपड़े दे आई थी। अब इतने दिनों की भाग दौड़ ने उन्हें थका सा दिया था, इसलिए उन्होंने अनुषा से कहा कि वो जाकर कपड़े ले आए। वो तैयार होकर अम्मा से पैसे लेने आई। उन्होंने उसे पैसे थमा कर कहा, कपड़ों को अच्छी तरह चेक कर लेना और पिंक कलर का सूट देखना कि फिटिंग ठीक की है या नहीं। उस दिन मैं दोबारा उसे दे आई थी, बहुत लूज थी। अनुषा, तुम्हें पता है तुम पिंक कलर में कितनी अच्छी लगती हो। बासकश थी और बस वो एहतियात का दामन हाथ से छोड़ बैठी। वहीं खड़े खड़े हाथों में मुंह दिया और रोने लगी। अम्मा ने तासुब से उसे देखा, फिर पकड़कर साथ बिठा लिया। जब वो रो चुकी तो अपने दुपट्टे से उसका चेहरा साफ किया। सॉरी अम्मा, उसने फौरन माजरत की। तुम क्या समझती हो, मुझे तुमसे कोई दुश्मनी है? उसका हाथ पकड़कर उन्होंने प्यार से उसकी तरफ देखा। अनुशे, जब मैं इस घर में ब्याह कर आई तो बहुत कम सिन थी। तुम्हारे अब्बा मुझसे उम्र में बहुत बड़े थे। मेरे अपने कुछ अरमान थे, जैसे कि हर लड़की के हुआ करते हैं। मीठी बातों और मीठे ख्वाबों की उम्र को सीलन ज़दा होते देर नहीं लगती। तुम्हारे अब्बा ने कभी मेरी तारीफ न की। मैं अच्छा पहनती या बुरा, उनको उससे कोई गर्ज न थी। इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने मुझे बहुत सुखी रखा, मेरी हर जरूरत को बिना कहे पूरा किया। मगर उनकी एक आदत थी शक करने की। वो मुझ पर बहुत शक किया करते थे।
शायद उनके जहन में ये था कि वो खुद बूढ़े हैं और मैं जवान, इसलिए उनको छोड़ ना जाऊं। घर से बाहर जाते वक्त वो ताला लगाया करते, चाबी साथ वालों को थमा दिया करते कि अगर मैके से मुझे कोई मिलने आए तो उनको खबर मिल जाए। ससुराल में ऐसा कोई था नहीं जिस पर शक किया जा सकता, इसलिए इस तरफ कोई धड़का न था। औरत बेटा सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, हत्ता कि कभी कभार हालात के हाथों मजबूर होकर सौतन भी, मगर एक शकी मर्द के साथ रहना किस कदर अजाब है, इसका अंदाजा वही लगा सकती है जो इस कर्ब से गुजरी हो। दस साल मैंने कैदी की हैसियत से गुजारे, असद के पैदा होने के बाद तक। फिर जब तुम पैदा हुई तो उनके रवैये में कुछ नरमी पैदा हुई, जैसे उन्हें थोड़ा सा आसरा हुआ हो कि मैं उन्हें छोड़कर कहीं नहीं जा सकूंगी। अनीसा और जिमी की पैदाइश ने उन्हें बिल्कुल बेफिक्र कर दिया और यूं मेरी सजा खत्म हुई। लेकिन इन तीस सालों में मैं जहनी तौर पर बिल्कुल तबाह हो गई। तुम समझती हो कि मैं जो इस कदर बोलती और चीखती चिल्लाती हूँ और तुम्हारे अब्बा आगे से कुछ नहीं बोलते तो मुझसे डरते हैं? नहीं, वो डरते नहीं, बल्कि उन्हें एहसास जुर्म चुप रहने पर मजबूर करता है। मैं बोलती हूँ तो मेरे अंदर की तन्हाई कुछ कम हो जाती है, वरना तो शायद। और तुम, मैं तुम्हारी कैफियत को भी समझती हूँ, मगर मुझे तुम पर यही गुस्सा है कि तुमने एक गलत मर्द का इंतखाब गलत वक्त पर किया। अव्वल तो तुम्हें इसरार के अलावा और किसी के बारे में सोचना ही नहीं चाहिए था, और फिर सोचा भी तो एक बेवफा के बारे में। तुम अंदाजा ही नहीं लगा सकी कि वो वक्त गुजारी कर रहा है। इसरार का इंतखाब इसलिए भी किया है मैंने कि वो तुमसे प्यार करता है, बहुत ज्यादा, तुम्हें बहुत एहतियात और प्यार से रखेगा, इसलिए तुम फैसल का ख्याल दिल से निकालो और इसरार के बारे में सोचो। सोचने पर किसी को अख्तियार है अम्मा? होना चाहिए, कुछ मुश्किल नहीं। वो फिर पहले वाली अम्मा बन गई जो तुम्हारे लिए एक आंसू ना बहा सके, उसके लिए सारी जिंदगी रोना औरत को जेब नहीं देता। औरत को बहादुर होना चाहिए, मोम की तरह पिघल जाने वाली नहीं। अच्छा आप जाओ और एहतियात से सब कपड़ों की सिलाई चेक कर लेना, बहुत लापरवाही करते हैं आजकल के दर्जी। और तमाम रास्ते वो यही सोचती रही। औरत हमेशा नुकसान के सौदे ही किया करती है। हर लम्हे कोई ना कोई जंजीर उसके पैरों में रहती है जो उसको कॉम्प्रोमाइज करने पर मजबूर कर ही दिया करती है। बहुत कुछ उसे ना चाहते हुए भी करना पड़ता है। शायद इसीलिए औरत में लचक का मादा ज्यादा रखा गया है कि वो खुद को मुश्किलों मुसीबतों में ढाल सके, कमजोर पड़े भी तो अगले महाज के लिए मजबूती से खुद को खड़ा कर सके।
अनीसा ने कुछ अपने लिए भी शॉपिंग करना था, इसलिए बाजार में काफी देर हो गई। रात के साए फैल चुके थे। शॉपिंग सेंटर में फिरते हुए तो एहसास ना हुआ था, बाहर निकली तो पता चला। ये तो बहुत देर हो गई, अम्मा परेशान हो गई होंगी। अनुशे ने परेशानी से घड़ी देखी, साढ़े सात बज रहे थे। टैक्सी ले लेते हैं, बजाय वैगन के इंतजार में खड़े होकर मजीद देर की जाए। अनीसा ने मशवरा दिया। उसने इत्तफाक किया और उसी वक्त सफेद करोला उनके करीब आन रुकी थी और भैया उतर के करीब चले आए। भैया आप? इस वक्त उनका आना उन्हें नेमत लगा था कि अकेली होने का खौफ उन्हें अंदर से कमजोर किए दे रहा था। हाँ, हम तो पिछले पंद्रह मिनट से आपको ढूंढ रहे हैं। पीछे से एक जानी पहचानी आवाज आई थी। क्यों, खैरियत? अनुशे का दिल एक अनजाने खौफ से धड़क उठा। वो पीछे ढूंढने चले आए थे, ऐसी क्या बात हो गई थी? भैया चुप रहे। उसने शहरोज की सिमत देखा, वो नजरें चुरा गया। बैठो तुम लोग। उन्होंने उनके हाथ से बैग पकड़ लिए। वो उसी खौफ के आलम में चलते हुए गाड़ी में आ बैठी। भैया प्लीज कुछ बताएं, क्या हुआ है? हमारे दिल फट जाएंगे खौफ से। क्या अम्मा अब्बा? अनीसा चीख पड़ी थी। हाँ हाँ, सब ठीक है, अम्मा अब्बा बिल्कुल खैरियत से हैं, भैया ने खोखले से अंदाज में तसल्ली दी। भाभी बच्चे? अनुशे ने पूछा। वो भी ठीक हैं, मैं अभी उन्हें मामू की तरफ छोड़कर आ रहा हूँ। मामू की तरफ? क्या हुआ है उन्हें? वो बेताबी से गोया हुई। हम भी उधर ही जा रहे हैं, तुम खुद पे काबू रखो। जिंदगी में बहुत कुछ होता रहता है, इंसान को हर किस्म के हालात के लिए तैयार होना चाहिए। तसल्ली देते हुए खुद उनका लहजा भीग रहा था और वो खामोश हो गई। बहुत कुछ होता रहता है जिंदगी में, इंसान को हर किस्म के हालात के लिए तैयार होना चाहिए और ज़हनी तौर पर वो खुद को तैयार कर भी रही थी किसी भी अनहोनी नागहानी खबर के लिए, मगर जो खबर उसकी मुंतजिर थी इस हवाले से तो वो सोच भी न सकती थी। तमाम रास्ते उसकी नजरों में मामू का मुशफ़िक चेहरा अजीब अजीब सूरतों में फिरता रहा था। घर के बाहर लगे टेंट और अंदर से उठने वाले आहो बका के लिए भी उसका जहन कुछ कुछ तैयार हो ही चुका था। आंखों में बरसात शुरू हो चुकी थी और उस बरसात के पार ही उसे मुमानी का जर्द सुता हुआ चेहरा दिखाई दिया था। वो बेताब होकर उनकी तरफ बढ़ी थी और रास्ते में ही किसी ने मजबूत बाहों में उसे घेर लिया था और बरसात के पार दिखाई देने वाला ये चेहरा उसे एक लम्हे को रोना भुला गया। उसने दोनों हथेलियों से आंखें साफ की, मामू की तरफ देखा, फिर सुतून से सर टेके मुमानी की तरफ। तो कौन?
कौन? उसने घबरा कर हुजूम पर नजर डाली। हम लुट गए बेटा, बर्बाद हो गए, जाने किसकी नजर खा गई हमारी खुशियों को। मामू उसे साथ लगाए धुआंधार रोने लगे। तो क्या इसरार? एक धमाका सा हुआ, वो तड़प कर पीछे हटी। इसरार? वो सिर्फ इतना ही कह सकी और मामू के बहते अश्कों ने तस्दीक कर दी। इंसान को हर किस्म के हालात के लिए तैयार होना चाहिए। जिंदगी में बहुत कुछ होता रहता है, ऐसे में सब्र से काम लेना ही आदमी को इंसान के मर्तबे तक पहुंचाता है। मगर कुछ दुख, कुछ जख्म ऐसे लगते हैं जब इंसान खुद अपनी बेबसी का मातम करता है। वो शिकवा भी करता है मगर बेसूद। कुछ जख्म भर जाने के लिए नहीं होते और इसरार की बेवक्त जवान मौत ऐसा ही कुछ जख्म लगा गई थी कि हर रोज उस जख्म में नई टीसें उठती और अंदर बाहर आंसुओं और आहों का तूफान उमड़ आता। लोग आते, मामू मुमानी को जवान औलाद की मौत का दुख उठाने पर सब्र और हौसले की तलकीन करते, अनुशे की बदकिस्मती पर इजहार ख्याल करते और चले जाते। मुमानी तो उस रोज से सख्ती की कैफियत में थी, एक अश्क न बहाया था। हर आने वाले से यही कहती, इसरार की शादी हो रही है ना, इसलिए आ रहा है। मैंने उसकी दुल्हन के लिए सारे कपड़े उसकी मर्जी से बनाए हैं। फिर जैसे किसी सोच में पड़ जाती। उसके दोस्त का फोन आया है, कहता है इसरार को किसी ने गाड़ी के नीचे दे दिया, उसकी लाश भेज रहे हैं वो लोग। भला लाश कैसे आ सकती है, लोग तो पागल हैं, उसे तो हवाई जहाज पर बैठ कर आना है, फिर सहरे बांधने हैं, उसकी दुल्हन लेने जाना है मुझे। उनकी बातें सबको रुला डालती, मगर वो यूं ही मुतमईन सी बैठी गीत गुनगुनाने लगती। फिर वो नामालूम फूलों को पिरोने लगती, सबको दिखाती, देखो तो कैसा बना है सहरा, मेरे इसरार का है। और लोगों की आंखों में दर्द ठाठे मारने लगता। इसरार की बेवक्त मौत एक सानेहा अजीम थी जिसने सबको हिला कर रख दिया था। मुमानी की जहनी हालत बिगड़ चुकी थी। मामू के अश्क थमने में नहीं आ रहे थे और अम्मा अब्बा के लिए भी तो दोहरा सदमा था। उनकी बेटी का घर बसते बसते उजड़ चुका था। अम्मा तो अनुशे को देख देख कर रोया करती, कैसी बदनसीब है तू। और वो सोचती, मोहब्बतों के लिए वो वाकई बदनसीब है। उस रोज वो मुमानी के बालों में कंघी कर रही थी। जरा फासले पर अम्मा बैठी थीं, रिश्तेदार खवातीन भी मौजूद थीं। जब ही किसी ने कहा था, अनुशे की तो जान छुटी, वो तो पहले ही खुश नहीं थी इस रिश्ते पर। और अनुशे इस गौहर अफशानी पर चौंक कर आवाज की सिमत मुतवज्जा हुई थी। अम्मा भी सुन चुकी थीं। अनुशे ने अम्मा की तरफ देखा, वो बड़ी अजीब नजरों से उसे देख रही थीं। फिर जाने क्या हुआ, उठी और उन खवातीन के पास जा पहुंची। अनुशे का दिल धक धक करने लगा।
क्या फिर हंगामा? अनुषे की जान नहीं छुटी बहन, अम्मा की पाटदार आवाज आई। वो इसरार की मंगेतर थी और उसी की रहेगी, सारा खानदान देखेगा। अनुषे की शादी किसी और से नहीं होने की। सब गलत फहमियां दिल से निकाल दें। बाहर से आते मामू ने अचंभे से अम्मा का ऐलान सुना। मौका ऐसा था कि वो बहन को कुछ भी न कह सकते थे। सारी खवातीन दम बखुद रह गई थीं। खुद अनुषे का हाथ जहां था वहीं रह गया था। ये अम्मा क्या कह आई थीं? देखा तुमने मेरी बहू मेरी कितनी खिदमत करती है। मुमानी मुसर्रत से उसका हाथ थामे कह रही थी और अनुषे सबकी रहम आलूद निगाहें खुद पर गड़ी देखकर झुकी जा रही थी। और फिर अम्मा ने जो कहा था उस पर अमल भी किया। उन्होंने साफ वाज़ेह अल्फाज में कह दिया था कि वो अनुषे की शादी नहीं करेंगी। अब्बा समझा समझा के थक गए, मगर वो अपनी जिद पर अड़ी रहीं। हर आने वाले रिश्ते से इनकार करती रहीं। भैया की तो वैसे ही नहीं सुनती थी और भाभी के दीगर जराइम में एक और जुर्म का इजाफा हो गया था। अम्मा बरमला कहा करती, इसरार को सादिया की नजर ले डूबी। वो ही चाहती थी कि अनुषे उसके खानदान में जाए। कहे देती हूँ दुनिया इधर से उधर हो जाए, लड़की को जिंदा गाड़ दूंगी मगर सादिया के मैके नहीं दूंगी। वो खामोश फिरा करती। पहले ही वो कब शादी के लिए तैयार थी, मगर ये भी नहीं था कि उसे इसरार के मरने की खुशी हुई हो और ना ही कभी उसने ऐसा चाहा था। ये तो किस्मत थी जो हर मुकाम पर उसके आगे आन खड़ी होती थी। और जब इसरार का सामान आया और खोला गया तो देखने वालों के साथ उसने भी देखा। पूरा एक बैग उन एल्बम से भरा था जिनमें अनुषे की तस्वीर थी और वो समझती थी कि इसरार उससे प्यार नहीं करते। प्यार करने में तो उन्होंने हद कर दी थी। क्या था जो कभी इजहार न किया था और उस एक जुर्म की पादाश में उसने उनका दिल तोड़ कर रख दिया था। किस कदर सफाकी से उसने इनकार किया था। नहीं, वो इसरार को पसंद नहीं करती। इस एक नहीं ने कितने दिल दुखाए थे और जो उसका दिल दुखा था तो वो अभी तक उस दर्द में तड़पती थी, रोती थी। तो बीबी, ये दिल तोड़ने की सजा है, उसने खुद से कहा और फिर अपने आप को नॉर्मल कर लिया। जब उसने किसी को सुख नहीं दिया था तो उसे क्यों मिलता? सो वो खामोश हो गई। सब समझते उसने इसरार की मौत को दिल पर ले लिया है। हर आने वाला उसकी हालत पर रहम खाना अपना फर्ज ही समझता। वो चुपचाप सर झुकाए मसरूफ रहा करती, न तरदीद करती न ताईद। फिर उसने भैया के कहने पर माजूर बच्चों का स्कूल ज्वाइन कर लिया। ये उसे बहुत बाद में पता चला था कि ये स्कूल शहरोज की ममा की जेरे निगरानी है।
दिन भर माजूर बच्चों के साथ गुजार कर वो लौटती तो बहुत सारी सोचों से उसका जहन खाली होता। अम्मा कुछ कहती भी तो खामोशी से बर्दाश्त कर जाती। उन्हें उसके नौकरी करने पर भी ऐतराज था, मगर अब की बार उसे अब्बा और भैया की भरपूर हिमायत हासिल थी और घर रहकर तकलीफ दे सोचों का मुकाबला करना उसे बहुत मुश्किल लगने लगा था। शहरोज की मम्मा अपनी तमाम तर अनानियत बालाए ताक रख कर कई बार आ चुकी थी, मगर अम्मा की वही एक ना, मैंने पूरी बिरादरी में कसम खाई थी, वो यही कहा करती। आप इंतहाई जाहिलाना सोच रखने वाली खातून हैं। अब की बार तो शहरोज की मम्मा यहाँ तक कह गईं और अम्मा को खूब गुस्सा आया था। इतनी आलिम फाजिल हैं तो लेके दिखाएं रिश्ता। बड़ी देर तक बड़बड़ाती रही थी, मगर अब हैरतनाक बात ये हुई थी कि खामोश रहने वाले अब्बा खुल्लम खुल्ला अम्मा की मुखालफत में बोला करते, सुन लो, मैं लड़की की जिंदगी खराब नहीं करूंगा तुम्हारी इस नाम निहाद कसम की खातिर। और अम्मा कंधे उचका दिया करती जैसे उनकी बात की कोई अहमियत ही ना हो। उसने शहरोज की ममा की बात अब्बा तक पहुंचा दी थी। अब जाने क्या फैसला होता, ये तो किस्मत पर मुनहसिर था और किस्मत पर तो वो वैसे ही शाकिर थी। कभी कभी तो मुझे उन पर बेहद रश्क आता है। बहुत कुछ जो बाइस दुख होता है उनको महसूस करने से तो बच जाते हैं। जाने किस सोच में गुम होकर उसने कहा था, यानी तुम्हें पागल होना पसंद है? शहरोज ने गहरी नजरों से उसे देखा। हम सब पागल ही तो हैं, लेकिन थोड़े से फर्क के साथ। हम अपना सिर्फ अपना दुख महसूस करते हैं, जबकि ये ऐसे एहसासात से बेनियाज हैं। कोई इन्हें दुख दे या खुशी, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये होशमंद इंसान होना भी कैसा मुश्किल है। एक बात कहूँ, तुम इंतहाई गैर रोमांटिक लड़की हो, यानी तुम्हें ख्याल तक नहीं कि तुम्हारे पास एक ऐसा बंदा बैठा है जो तुम्हें दिलो जान से चाहता है, एक मुद्दत से तुम्हारे पीछे भाग रहा है और तुम हो कि पलट कर एक नजर देखती भी नहीं हो। शहरोज के लहजे में हल्का सा शिकवा था। तो ना भागें, किसने मिन्नत की है? वो हंस दी। यार अजीब पत्थर दिल लड़की हो तुम। वो झंझला गया। शुक्रिया, मेरा ख्याल है क्लास में चलें, देखें जो म्यूजिक कॉन्सर्ट परसों मैडम करवा रही हैं, बच्चे कहाँ तक पहुंचे हैं। बात बदलने में तो उसे कमाल हासिल था। काश मैं भी एबनॉर्मल हो जाऊं, कम अज कम मिस अनुशे की तवज्जो और प्यार तो मिलेगा। वो जल कर बोला था। बुरी बात, अच्छे बच्चे ऐसी बातें नहीं किया करते। वो हंसते हुए उठ गई।
पता नहीं ये लड़की दिल का भेद क्यों नहीं देती, क्यों नहीं कहती। वो सब जो उसकी आंखों में कभी कभार होता है। किस बात का खौफ है इसे? वो कितनी देर तक उसके मुतालिक सोचता रहा, फिर उठकर क्लास में आ गया। मोना गा रही थी। तमाम तर माजूरी के बावजूद उसके गले में जादू था। जब वो गाती तो गोया वक्त ठहर जाता, लगता ही नहीं कि ये मोना की आवाज है। हम्म, यहाँ से टोन गलत हो गई। अनुषे ने उसे टोका था, फिर उसे गा कर बताने लगी। अरे वाह, यहाँ तो उस्ताद शागिर्द सभी लाजवाब हैं। बेसाख्ता उसने दाद दे डाली और वो जो बड़े जज्ब से गा रही थी एकदम चुप हो गई। क्या हुआ भाई, गाओ गाओ, well done Anushe, Mona come on, carry on. Shahroz की ममा की एंट्री भी उसी वक्त हुई थी और फिर उसे मोना के साथ मिलकर गाना पड़ा। ममा ने ढेरों तारीफ की, भाई तुम वाकई लाजवाब लड़की हो, तभी तो शहरोज की नजरों में ठहरी हुई हो, वरना शहरोज जैसा गैर मुस्तकिल नौजवान टिक कर बैठे नामुमकिन। ममा आप मेरी पोजीशन ऑकवर्ड कर रही हैं, शहरोज चिल्लाया। बच्ची को हकीकत से आगाह कर रही हूँ, आखिर को उम्र गुजारनी है इसे। वो शरारत आमेज अंदाज लिए हुए थी। अनुषे का चेहरा सुर्ख हो गया। मैं चलूं, देर हो रही है। वो उठ खड़ी हुई। चलो मैं छोड़ाऊं। शहरोज भी साथ उठ खड़ा हुआ। नहीं मैं चली जाऊंगी, आप प्लीज, उसने मना किया, जबकि शहरोज कुछ कहे बिना बाहर निकल गया। अच्छा नहीं लगता रोज रोज गाड़ी में बसद इसरार बैठने के बाद वो कह रही थी। क्या अच्छा नहीं लगता रोज रोज? वो मुस्कुराया। यही फिर सब लोग देखते हैं मायने खेज नजरों से। उसे याद आ गया कि कल भी मिस रोजीना कह रही थी, शहरोज से तुम्हारी गाड़ी छनती है, उसके साथ घर भी चली जाती हो, जबकि और किसी से तुम ज्यादा बात करना भी पसंद नहीं करती। शहरोज से हमारे फैमिली ताल्लुकात हैं, उसने वजाहत की थी। हाँ, फैमिली ताल्लुकात को पर्सनल ताल्लुकात में बदलने में देर नहीं लगती, वो मुस्कुराई थी। अच्छी बात है ना, लोगों को भी पता चल जाए, वो खिलखिला कर हंस दिया। आपको स्कैंडल्स बनवा कर बड़ी खुशी होती है। वो खफा हो गई और मुसम्मम इरादा कर लिया आइंदा से उसके साथ गाड़ी में नहीं बैठेगी। लो भाई, मुफ्त की शोहरत किसे बुरी लगती है। वो जरा भी संजीदा नहीं हुआ था। अनुषे ने घूर कर देखा तो फिर मुंह बाहर की सिमत कर लिया। मेरी तरफ देखो अनु, वो वैसे ही बैठी रही। खफा हो गई हो, वो जान गया। देखो अनु, खफा मत हुआ करो, तुम्हें खबर नहीं तुम खफा होती हो तो लगता है दुनिया की हर चीज खफा हो गई है। कलियां उदास हो जाती हैं, सितारे बुझ जाते हैं, हवाएं गुनगुनाना छोड़ देती हैं, भैंसें उदास होकर दूध देना छोड़ देती हैं, ऊंट चिल्लाने लगते हैं, गायें ठंडी ठंडी आहें भरना शुरू कर देती हैं और अनुषे की हंसी छूट गई। आपको तो रोमांटिक होना भी नहीं आता, वो फिर हंसने लगी। अच्छा तो कैसे हुआ जाता है रोमांटिक? होंठ दांतों में दबाकर गहरी संजीदगी से पूछा।
ऐसे थोड़ा ही कहते हैं, वो तो बोलते बोलते उसकी तरफ देखा, निगाहों में शरारत वाज़ेह थी। वो एकदम चुप कर गई। हाँ, कैसे हुआ जाता है? उसके यूं चुप हो जाने पर पूछा। मुझे क्या पता, उसने फिर मुंह मोड़ लिया। सुनो अनु, वो संजीदा हो गया, ये जो मैं तुमसे ऊटपटांग बातें करता हूं ना, तो महज इसलिए कि तुम्हारी आंखों में छाई संजीदगी टूटे। तुम हंसो तो तुम्हारी आंखें भी तुम्हारा साथ दें। तुम्हें खबर नहीं तुम हंसती कितनी अच्छी लगती हो। बहुत पुराना डायलॉग है ये, बात काट कर उसने कहा। होगा, मगर तुम्हारे लिए तो नया है ना, मैं कह रहा हूँ। वो फिर शरारत पर आमादा हो गया। नहीं शहरोज, मेरे लिए नया नहीं है ये जुमला, उसने निहायत संजीदगी से उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा था। एक लम्हे को तो शहरोज गड़बड़ा ही गया। ये हरकत या शरारत उसने पहली मर्तबा की थी। सच कह रही हूँ, ये जुमला मुझसे पहले भी किसी ने कहा था, इसी तरह, इसी लहजे में, और मैंने यकीन कर लिया था। सर झुकाए दाएं हाथ की तीसरी उंगली का कोना मुंह में दबाए वो कह रही थी। चंद सानिये तो शहरोज बोल ही न सका। ये वो क्या कह रही थी? मजाक कर रही थी या संजीदा थी? तुम मजाक कर रही हो अनुशे? उसने पूछा। अभी तो आपने कहा कि मैं जब हंसती हूँ तो मेरी आंखें मेरी मुस्कुराहट का साथ नहीं देती। इतना वाज़ेह सबूत होने के बावजूद आपको मेरी बात मजाक लगी है? वो एक बार फिर उसकी आंखों में देखकर बोली। शहरोज का हाथ स्टीयरिंग पर ढीला पड़ गया। गाड़ी लहराई तो उसने ब्रेक पर पांव रख दिया। मेरा ख्याल है आप मुझे यहीं उतार दें, थोड़ा सा फासला रह गया है, मैं चली जाऊंगी। वो अपनी चीजें समेट कर गाड़ी से उतर आई। शहरोज ने रोकना चाहा, मगर जाने क्या हुआ, उसके हलक से आवाज ही न निकली। अनुशे ने झुककर खुदा हाफिज कहा और आगे बढ़ गई। वो तब तक उसे देखता रहा जब तक वो गली का मोड़ न मुड़ गई। काफी देर बाद उसने थके थके अंदाज में गाड़ी रिवर्स की और उसे घर के रास्ते पर डाल दिया। स्कूल जाने की पोजीशन में वो खुद को महसूस नहीं कर रहा था। घर में दाखिल हुई तो रोजाना वाले सन्नाटे ने उसका इस्तकबाल किया। इस खामोशी से उसे अब वहशत होने लगी थी। अम्मा खामोश अपने कमरे में पड़ी रहती, जिम्मी की अपनी मसरूफियात थी। अनीसा के बीए के पेपर होने वाले थे, वो तैयारी में मसरूफ थी, इसलिए नतीजतन उसे भी खामोश ही वक्त गुजारना पड़ता। बोलने की शौकीन तो वो पहले ही ना थी, फिर भी घर में छाए जमूद को तोड़ने के लिए कोई ना कोई आवाज तो आती। उसने कमरे में जाकर अपनी चीजें रखी, फिर अनीसा के कमरे में झांका। वो किताब पर झुकी बैठी थी। हेलो, उसने हल्के से दरवाजे को थपकाया। अनीसा ने सर उठाकर देखा। आ गई? कब आई? मुझे तो पता ही नहीं चला। वो किताब बंद करके उठाई। खाना गर्म कर दूं? क्या पका है? उसने पूछा।
दाल चावल। किचन का सारा सामान खत्म था, थोड़ी सी दाल और चावल पड़े थे, वही पका लिए। अगर टाइम हो तो कल शॉपिंग कराएं। वो उसके साथ किचन की तरफ आते हुए रिपोर्ट भी देती रही। हाँ चले जाएंगे, अम्मा को बता देना और कॉलेज से वापसी पर स्कूल आ जाना। उसने हाथ धोए और टेबल के पास जाकर खड़ी हो गई। अनीसा ने खाना रखा, फिर फ्रिज से कबाब निकाल कर तलने लगी। अम्मा ठीक है? आज जरूरत से ज्यादा ही खामोशी है घर में। कुर्सी घसीट कर बैठते हुए पूछा। अम्मा तो ठीक है और खामोशी भी ऐसी ही होती है घर में। हाँ अलबत्ता दोपहर को भैया आए थे भाभी के हमरा। रोटी तो नहीं खाओगी? कबाब तल कर प्लेट में निकालते हुए पूछा। नहीं, भैया और भाभी आए थे। फिर अम्मा? बात दानिस्ता पूरी नहीं की। खिलाफ मामूल अम्मा ने कुछ नहीं कहा, मगर उन्हें बुलाया भी नहीं। बहरहाल मैंने खाना वगैरह खिलाकर भेजा है उन्हें। पता नहीं अम्मा की बच्चों वाली जिद कब टूटेगी। वो अफसुर्दगी से बोली। हाँ खबर नहीं। उसने प्लेट परे खिसका दी और उठ खड़ी हुई। रात खाने में पकाने के लिए कुछ है? मैं पका लूंगी। नहीं, दाल पड़ी है, कबाब भी हैं कुछ। मेरे ख्याल में तो पापड़ तल लेंगे, चपातियां डाल लेना। अनीसा ने बर्तन उठाकर सिंक में रखे, वो अपने कमरे में आ गई। राहिला के यहाँ से मिलाद का बुलावा आया था। अनीसा ने झांक कर बताया, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी, यानी अब मुझे चलना होगा। वो कसलमंदी से बोली। नहीं, मूड तो रहने दो, मैं भी कुछ कवर कर लूंगी। वैसे भी वहां जाकर दिलजली बातें सुनने के अलावा और क्या मिलेगा। जबान तो न राहिला की रुकती है न उसकी अम्मा जान की। उसका भी मूड नहीं बन रहा था। ठीक है, मैं भी कुछ आराम कर लूं। परसों म्यूजिक कॉन्सर्ट हो रहा है ना, तो इस सिलसिले में आज सारा दिन रिहर्सल करवाते गुजर गया। शॉर्ट नोटिस पर ये सब करना पड़ रहा है। शहरोज की ममा की हिम्मत है जो भाग दौड़ करके ऐसे फंक्शंस अरेंज करवाती हैं। मुझे भी ले चलना, देखूं एक नॉर्मल और एबनॉर्मल आर्टिस्ट में क्या फर्क होता है। वो हंसते हुए मुड़ गई और वो एक बार फिर सोच में घिर गई। नॉर्मल और एबनॉर्मल के फर्क को टटोलने लगी। हाँ, मगर एबनॉर्मल लोग फायदे में रहते हैं, उसने दोहराया और आंखें मूंद कर सोने की कोशिश करने लगी। शहरोज साहब नहीं आए। जब लंच टाइम में वो स्टाफ रूम में भी नजर ना आया तो उसने फहीम खान से पूछ लिया। फहीम खान का शुमार शहरोज के गहरे दोस्तों में होता था। अल्लाह का शुक्र है, उसने मुंह पर हाथ फेरा। अल्लाह करे मजीद चार दिन ना आए। आप महसूस नहीं कर रही हैं कितना सुकून है, कोई शोर हंगामा नहीं।
खैर, ऐसी भी कोई बात नहीं, रोजीना भी चली आई। हमें तो आज रौनक ही महसूस नहीं हो रही। मायने नजरों से अनुषे की तरफ देखा। वो अपने ध्यान में बैठी चाय पीती रही। रौनक तो खैर बहुत है, आप महसूस ना करें तो और बात है, फहीम खान ने बड़े सादा से अंदाज में कहा था। अनुषे ने जरा की जरा नजर उठाकर फहीम की तरफ देखा, फिर कप रख कर उठ खड़ी हुई। रोजीना मैडम ने पियानो इंस्ट्रक्टर बुलवाए हैं या नहीं? मेरा ख्याल है दो बंदे आए तो बैठे हैं मैडम के ऑफिस में, तुम पता कर लो। वो भी साथ ही खड़ी हो गई। आप कहाँ चली मोहतरमा? कुछ ख्याल इस लाचार बंदे का भी कर लिया करें। मैं कोई पागल हूँ जो इन दीवारों से बातें करना मुझे अच्छा लगता है? फहीम ने अजीब लाचार से लहजे में कहा था। आप बहुत बोलते हैं। रोजीना हंसते हुए उसके पीछे पीछे बाहर आई थी। मैडम रास्ते में ही मिल गईं, साथ में दो बंदे भी थे। अनुषे, ये फैसल शाह हैं और ये तौकीर अहमद पियानो इंस्ट्रक्टर हैं। आप इन्हें क्लासरूम में ले जाइए, बाकी तफसीलात मैं आकर बताती हूँ। इस वक्त मुझे घर पहुंचना है। वो जल्दी जल्दी कहकर वापस मुड़ गईं, जबकि अनुषे एक टिक सामने देख रही थी। फैसल शाह, वही फैसल शाह, उसे भूल सकती थी वो? और याद तो उसे भी अनुषे थी, तभी तो बड़ी दोस्ताना सी मुस्कुराहट थी उसके लबों पर। आइए, लम्हों में काबू पाकर वो अजनबियत से कहकर आगे बढ़ गई थी। और अनुषे, कैसी हो तुम? हमराह चलते हुए उसने पूछा। वो खामोश रही। फैसल ने उसके चेहरे पर डराने वाला खिंचाव वाज़ेह तौर पर महसूस कर लिया था। क्लासरूम में रोजीना और फहीम खान मौजूद थे। रोजीना, ये तौकीर अहमद हैं और ये, एक्सक्यूज मी, क्या नाम बताया था आपने? वो तारुफ करवाते करवाते फैसल शाह की तरफ मुड़ी। आप जानती हैं फैसल शाह, वो हंसकर कहने लगा था कि तुम जानती हो। फिर उसकी आंखों में छाई गौहर की संजीदगी ने उसे बाज रखा और उसने अपना तारुफ करवाया। हाँ, फैसल शाह पियानो इंस्ट्रक्टर हैं, मैडम ने इन्हें कॉल किया है, तुम जरा चेक कर लो बच्चों को, मैं एक फोन कराऊं। शहरोज को? वो हंसी थी। हाँ, शहरोज को, आज आया नहीं। बहुत ही तंजिया नजर फैसल पर डालकर वो वापस मुड़ गई। फैसल ने उसकी नजरों की काट अंदर तक उतरती महसूस की थी। शहरोज फोन पर नहीं मिला। मुलाजिम ने बताया कि वो अपनी मामा के साथ डॉक्टर के यहाँ गया है। वो फोन बंद करके मुड़ी तो पीछे फैसल शाह मौजूद था। आप यहाँ? जी, मुझे भी एक फोन करना था। मेरी सिस्टर बीमार हैं, अकेली होती हैं घर पे, उनको जरा इन्फॉर्म करना था कि मैं लेट आऊंगा। उसने मुफस्सिल बताकर नंबर डायल करना शुरू कर दिया। वो ऑफिस से बाहर आ गई। तो नैना बेगम बीमार हो तुम, उसने सोचा, फिर पलट कर पीछे देखा। फैसल अभी तक अंदर ही था। उसका जी कतन क्लासरूम में जाने को नहीं चाह रहा था, मगर कल के फंक्शन की वजह से वो घर भी नहीं जा सकती थी। फिर मैडम भी नहीं थी, मजबूरन उसे क्लास में जाना पड़ा।
हाँ, घर आते आते वो बेहाल हो चुकी थी। कई बार उसकी आंखों में आंसू उमड़ उमड़ आए थे, जिन्हें वो मुस्कुराहट के पर्दे में छुपा गई थी। फैसल शाह को देखकर माजी ने दिल के जख्मों को खुरचना शुरू कर दिया था और उसका अंदर खूनम खून हो रहा था। काश फैसल शाह तुम मुझे नजर ना आते कभी भी। उस रोज घर आकर वो बेवजह अनीसा से उलझ पड़ी थी। जिमी को डांट दिया था और राहील बेचारे को खामखा सुना डाली थी। हत्ता के अम्मा से भी बदतमीजी से पेश आई। फिर कमरे में बंद होकर खूब रोई। और जब मैंने खुद को बहला लिया, जिंदगी के रास्ते पर पांव रख दिए, तुम फिर मेरे सामने आ गए मुझे तोड़ने फोड़ने के लिए। वो तकिए पर मुक्के बरसाती रही, तड़प तड़प कर रोती रही। वो फैसल शाह को कब भूली थी, ये तो उसके अख्तियार से बाहर था। हाँ, आंखों से छलकने वाले गम को उसने दिल में उतार लिया था और वो खुद को सबसे छुपा लेने में कामयाब हो गई थी। शाम ढले अनीसा ने दरवाजा खटखटाया। वो अनसुनी किए औंधी लेटी रही। जब अनीसा वापस ना पलटी तो मजबूरन उसे दरवाजा खोलना पड़ा। कमरे में मुकम्मल अंधेरा होने के बायस अनीसा को कुछ सुझाई नहीं दिया। अनुषे दोबारा बिस्तर पर जाकर गिर गई थी। अनीसा ने लाइट जलाई। कमरे का हशर हुआ पड़ा था। तकिए, कुशन्स, बिस्तर की चादरें, रैक की किताबें, हर चीज कमरे में बिखरी पड़ी थी। यूं लग रहा था जैसे कमरे में भूत नाच कर गए हों। अनुषे, क्या हुआ? खैरियत तो है? वो परेशानी से उसकी तरफ बढ़ाई। बस यूं ही। वो उठकर सीधी हो बैठी। एक कप चाय दोगी? सर में शदीद दर्द हो रहा है। वो बिल्कुल गैर महसूस तरीके से बोल रही थी। अनुषे ने टैबलेट ली, फिर चाय का कप उठाकर खिड़की में जा खड़ी हुई। अनुषे, अगर तुम खुश नहीं हो तो मैं अब्बा से कह दूं? अनीसा भी पास आ खड़ी हुई और पूछने लगी, किस बात पे? वो उसी तरह खड़ी रही। निकाह पे। वैसे यकीन मानो, अब्बा ने जबरदस्त मार्का लड़ा है तुम्हारे लिए। इस तरह के अम्मा ने चुपचाप संदूकों में बंद कपड़े निकाल कर धूप लगवानी शुरू कर दी है। भाभी सुबह शाम बाजार के चक्कर लगा रही हैं। अब्बा ने राहिल और जिम्मी को गांव भिजवा दिया है कि वो बाकी रिश्तेदारों को भी इत्तला कराएं। मगर तुम, पसंद तो तुम्हें भी थे शहरोज भाई, अब क्या हुआ? वो अपनी धुन में बोले जा रही थी, जबकि अनुषे चाय पीना भूल कर उसे देख रही थी। किसका निकाह हो रहा है? क्या कह रही हो तुम? लो, आपको पता ही नहीं। बीबी अनुषे, अगले जुम्मे को आपका और शहरोज खान साहब का निकाह हो रहा है। मैं तो समझ रही थी ये अटवाटी खटवाटी इसीलिए है। क्या सिलसिला था, क्यों रो रही थी तुम? उसने खोजती नजरें उस पर जमा दी। कोई सिलसिला नहीं, दिल फिर भर आया। बस कभी कभी दिल करता है रोने को। इंसान हूं, पत्थर तो नहीं। खैर, ये इनकलाब। वो इस खबर को सुनकर सिर्फ हैरान हुई थी। बताया तो है, इस वक्त मुझे बहुत सा काम करना है, फुर्सत में बताऊंगी। बल्कि जल्दी क्या है मोहतरम शहरोज साहब खुद आपके गोश गुजार करेंगे।
दस दिनों की बात तो है सारी। वो हंसते हुए चली गई और अनुषे कितनी देर वहीं खड़ी जाने क्या सोचती रही। फंक्शन अभी जारी था। वो जरा रेस्ट करने की गर्ज से पिछली सीटों की तरफ आई थी और अभी वो ठीक से बैठी भी ना थी कि फैसल की आवाज निहायत करीब से सुनाई दी। तुम नाराज हो मुझसे अनुषे? उसने पलट कर देखा। वो उससे पिछली निशिस्त पर बराजमान था। नाराज? मगर क्यों मिस्टर फैसल? हम गालिबन आज दूसरी दफा मिल रहे हैं। दो दिनों में हमारे दरमियान ऐसा कोई ताल्लुक डेवलप नहीं हुआ जिसकी बिना पर नाराज हुआ जा सके। बेहद रूहान से होकर उसने कहा, तुम मुझे सफाई का मौका नहीं दोगी अनुषे? उसका अंदाज इल्तिजाइया हो गया। कैसी सफाई फैसल साहब? एकदम ही वो बेतरह बरहम हो गई। क्या समझते हैं आप? जब जी चाहा खेला, जब जी चाहा तोड़ दिया। मैं कोई खिलौना नहीं थी, जीती जागती हसास जज्बे रखने वाली लड़की थी और आपने मेरा मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाया इस तरह कि मुझे अपने आप से नफरत महसूस होने लगी। आपके एक जरा से मजाक ने मुझे किस तरह तबाह किया, यह अंदाजा शायद आपको तमाम उम्र न हो सके। उसे पता ही नहीं चला कब आंसू पलकों की बाढ़ तोड़ कर चले आए थे। और प्लीज मेरे रास्ते में आने की कोशिश मत कीजिए, बहुत मुश्किलों से मैं खुद को जोड़ पाई हूँ, मजीद बिखरने का हौसला नहीं है मुझ में। वो उठी और तेजी से आगे बढ़ने को थी कि किसी से टकरा गई। सर उठाकर देखा, शहरोज था। उसने जल्दी से बहते अश्क साफ किए और मुस्कुराने की नाकाम कोशिश करते हुए पूछने लगी, आप कब आए यहाँ? ममा पूछ रही हैं आपका। उसकी अनसुनी किए वो अपनी कहकर वापस पलट गया। गोया शहरोज सब जान गया है, उसने सोचा। फिर आहिस्ता रवि से स्टेज की तरफ बढ़ने लगी। उसके तसव्वुर में भी न था कि नैना इस कदर लागर हो चुकी होगी। सुबह ही फैसल ने बड़े मिन्नत भरे लहजे में कहा था, तुम बेशक नाराज रहो अनुषे कि तुम्हें इसका हक है, मगर प्लीज सिर्फ एक बार नैना से मिल लो। वो जिंदगी की आखिरी सांसें गिन रही है, तुमसे मिलना चाहती है। क्यों? मुझसे क्या करेगी वो मिलकर? वो तुनक कर बोली थी। इतनी संगदिल मत बनो अनुषे, प्लीज मेरा यकीन करो। वो बाकायदा गिड़गिड़ाने लगा था और तब जाने क्या सोचकर उसने उसके घर आने की हामी भर ली थी। फैसल ने उसे एड्रेस समझा दिया था और वो बड़ी मिन्नत से अनीसा को हमरा लाई थी। वो उसे मना कर रही थी, मगर अनुषे ने अपनी कसम देकर उसे मना ही लिया था और अब शश्तर खड़ी उस हड्डियों के ढांचे को देख रही थी। उसे देखकर नैना के अंदर धंसती आंखों में चमक की वाज़ेह लहर उभरी थी। आओ अनुषे, आओ, मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी। नहीफ आवाज में खुशी और उदासी का मिला जुला तासुर था। कैसी हो नैना, और ये क्या हालत कर ली तुमने? उसके दिल में हमदर्दी के जज्बात ने सर उभारा तो वो जैसे सारी रंजिशें भुलाए उस पर झुक आई।
नैना ने उसके हाथ थाम लिए। तुम कितनी अच्छी हो अनुशे, कितनी अच्छी। अफसोस मेरी गलती से सब कुछ बिगड़ गया। यकीन मानो अनुशे, यकीन। उसे शदीद खांसी होने लगी। फैसल उस वक्त अंदर आया था। भागकर दवाई की शीशी उठा लाया। नैना को पिलाई, वो कतरे संभली। फैसल, मेहमानों के लिए कुछ ले आओ। वो अंदर चला गया। नहीं नैना, हम कुछ नहीं खाएंगे, बस अब चलती हूँ, देर हो रही है। उसने उठना चाहा तो नैना ने हाथ थाम कर ऐसा करने से मना कर दिया। बैठो कुछ देर। अनीसा है ना ये? बेजार खड़ी अनीसा की तरफ इशारा करके पूछा तो उसने असबात में सर हिला दिया। यकीन मानो अनुशे, उस रोज जो कुछ मैंने कहा सब झूठ था, ऐसी कोई बात नहीं थी। हम तो दिलो जान से तुम्हें अपना बनाना चाहते थे, मगर आंटी ने जब हद से गुजर कर बात की, हमारी इंसल्ट की तो मैं न रह सकी और वो झूठ बोल दिया जो मुझे नहीं बोलना चाहिए था। अपनी दानिश में मैंने उस इंसल्ट का बदला लिया था। ये तो मुझे बाद में एहसास हुआ कि मैंने क्या कर दिया है। बाद में माफी मांगने मैं तुम्हारे घर गई, मगर आंटी ने बहुत बुरा सुलूक किया। अनीसा तो गवाह है ना। वो थके थके लहजे में बोल रही थी और अनुशे के अंदर जैसे बरखा उमड़ आई थी। बहुत मुश्किल से लब दांतों में दबाकर उसने तकलीफ बर्दाश्त की थी। यूं लग रहा था जैसे किसी ने अंदर ही अंदर से उसे काट कर रख दिया हो और शरियानों में खून की नदियां बह रही हों आग बनकर। चाय ठंडी हो रही है। फैसल की आवाज पर उसने सर उठाकर देखा, वो उसी की तरफ देख रहा था। उसने नैना से हाथ छुड़ाया और अनीसा का बाजू पकड़कर तेजी से बाहर की सिमत बढ़ गई। अनुशे रुको तो, अनीसा। फैसल पीछे लपका मगर उसने मुड़कर नहीं देखा था। उसे लग रहा था जैसे मुड़कर देखेगी तो पत्थर हो जाएगी। उसका जहन बिल्कुल खाली हो रहा था और उसकी हालत के पेश नजर ही अनीसा उसे घर ले जाने की बजाय मामू की तरफ चली आई। इस वक्त तुम्हारा राज, तुम्हारी हालत छुपाने का बेहतरीन हल यही था। यहाँ कोई नहीं पूछेगा तुमसे। बैल देकर अनीसा ने धीरे से उसे बताया। दरवाजा मामू ने खोला था। उन्हें देखकर खुशी और उदासी बैक वक्त उन पर हमला आवर हुई थी। आओ आओ, आ गई याद तुम्हें इस गरीब मामू की। वो उन्हें साथ लिपटाए अंदर आए। मुमानी सामने बेड पर आड़ी तिरछी पड़ी थी। जवान बेटे की मौत ने उनसे सब कुछ ही छीन लिया था। मामू की हालत भी मुख्तलिफ न थी, कहीं दिल ही न लगता। घर में होते तो इसरार की एक एक चीज उठाकर चूमते रहते, फिर मुमानी के पास बैठकर उनसे बातें करने लगते। बाहर भी खामोशी है, कोई शोर नहीं। पता नहीं सारे लोग गूंगे हो गए हैं क्या। मुमानी बहुत गौर से उनकी बात सुनती, फिर जोर से सर हिलाती।
इसरार नहीं नजर आया होगा। मेरी बहू को बुलाओ, अनुषे को बुलाओ, मेरे सर में तेल डाल दे, बाल कैसे रूखे हो रहे हैं। वो अपने बिखरे बालों को मजीद बिखेरती। सिर्फ दो नाम याद थे उन्हें, अनुषे और इसरार। इसके अलावा ना वो किसी को पहचानती ना किसी का नाम लेती, हत्ता कि मामू को भी बाज औकात बहुत बुरी तरह डांट दिया करती। शुरू में तो डॉक्टर्स का ख्याल था कि वक्ती सदमा है, आहिस्ता आहिस्ता संभल जाएंगी और हवास बहाल हो जाएंगे, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी फरामोशी में इजाफा ही हुआ था। बिल्कुल खामोश हो गई थी, कभी कभार ही बोलती और तब भी सिर्फ अनुषे और इसरार को ही पुकारती। इसरार कहाँ हो? कई दिन हो गए अनुषे को मैके गए हुए, उसे ले आओ, घर में रौनक ही नहीं रही। मामू जाकर अनुषे को ले आते। वो उनसे मुख्तलिफ बातें करती जिनका जवाब तो मिलता नहीं था। उनका हाथ मुंह धुलाकर कपड़े बदलवाती, फिर झाड़ छनकार बालों में तेल डालती, कंघी करके चोटी बांधती। मुमानी खामोशी से सब कुछ किए जाती। फिर जब बिल्कुल ठीक पोजीशन में आ जाती तो मुस्कुराकर कहती, अब बारात ले चलें। अनुषा आंसू पिए खामोश बैठी रहती। मामू भी सर झुकाए बैठे रहते। कभी ज्यादा ही दुख में होते तो कहते, अल्लाह की चीज थी, उसने ले ली, हम पूछने वाले कौन? मगर अल्लाह उसी वक्त ही वो चीज क्यों छीन लेता है जब उसकी ज्यादा जरूरत होती है। वो शिकवा कुना होते। अनुषे भी ममानी के पास जा बैठी थी, जबकि अनीसा मामू के पास खड़ी उनसे पूछ रही थी कि उन्होंने खाना खाया या नहीं, और वो टाल मटोल से काम ले रहे थे। मैं आपके लिए खाना बनाती हूँ। वो किचन में घुस गई, जबकि अनुषे ने हस्बे साबिक अपनी ड्यूटी संभाल ली। मुमानी का हाथ मुंह धुलाकर उनके कपड़े बदलवाए, फिर उनके सर में तेल डालने लगे। किचन में तो कुछ भी नहीं है पकाने को, फ्रीजर भी खाली पड़ा है। लगता है मामू बहुत दिनों से कुछ नहीं लाए। अनीसा किचन से मायूस होकर लौटी। सुबह का नाश्ता राहिला के यहाँ से आ जाता है, दोपहर को भी कभी कभार इधर उधर से आ जाता है, नहीं तो मैं बाजार से ले आता हूँ। कुछ लेकर आऊं तो पकाएगा कौन? पकाने वाली तो हवासों में नहीं है, मामू ने बताया। फिर अंदर से बर्तन ले आए। तुम बैठो, मैं कुछ लेकर आता हूँ। नहीं मामू, अब हम चलेंगे, काफी देर से घर से निकले हुए हैं, अम्मा परेशान हो रही होंगी। अनुषे ने इशारे से अनीसा को मना किया कि वो उनके हाथ से बर्तन ले ले। ज्यादा देर तो नहीं लगेगी, वो मुसिर थे। नहीं, आप यहाँ हमारे पास बैठें। अनीसा ने उन्हें बाजू से पकड़कर कुर्सी पर बिठाया, फिर खुद भी नीचे बैठ गई। अब बताइए, कैसे हैं आप? तुम चलो, मैं तुम्हें घर छोड़ाऊं, अंधेरा हो रहा है। वो उसकी बात का जवाब दिए बिना उठ खड़े हुए। मजबूरन उन्हें भी उठना पड़ा। मामू ने साथ वालों को आवाज देकर ममानी का ख्याल रखने को कहा और उन्हें लिए बाहर आ गए। जब वो घर पहुंची तो काफी रात हो चुकी थी और अम्मा हस्बे आदत गुस्से में थी।
तुम घर से निकल जाओ तो एहसास ही नहीं होता, ढेरों काम पड़ा है निपटाने वाला, और ये हैं कि सैर सपाटों पर निकल खड़ी होती हैं। वो बोल रही थी और चूंकि गलती इन्हीं की थी इसलिए खामोशी से अंदर घुस गईं। खुदा के लिए अनुशे रोना मत, अनीसा ने अंदर घुसते ही कहा था कि वो जानती थी कि अनुशे जो इतनी देर से खुद पर जब्त किए बैठी थी अब जरूर रोएगी। तुमसे किसने कहा? उसने जूते उतार कर बेड के नीचे फेंके, फिर आईने के सामने आ खड़ी हुई। आंखें सुर्ख हो रही थीं, छलकने को बेताब थीं और अनीसा पाबंदी लगा रही थी। मैं जानती हूँ तुम्हें। अनीसा उसके करीब आ खड़ी हुई, उसे कंधों से थाम कर सामने किया। जिंदगी में बहुत कुछ गैर मुतवक्का होता है, ये तो फिर छोटी सी बात है, बल्कि यूं समझो तुम इस हकीकत से आशना ही नहीं हो। जो कुछ पहले सुना वही हकीकत थी। यही बेहतर है तुम्हारे लिए और तुम्हारे मुस्तकबिल के लिए। रिलैक्स। वो उसका माथा चूम कर बाहर चली गई। कभी कभी तो वो बिल्कुल बड़ी बहनों वाला रोल अदा करती थी और उसने पलकों के किनारे खुश्क कर डाले। नहीं, ये सब यूं ही होना था। मुझे नहीं रोना चाहिए। उस शख्स के लिए मैं पहले ही बहुत रो चुकी हूँ, मजीद नहीं। उसने जोर से आंखें रगड़ी, मगर अगले रोज फैसल को देखते ही जाने सारे इरादे कहाँ रह गए। उसके करीब बैठी वो रोती रही, बिना एक लफ्ज कहे, कुछ सुने बगैर। फैसल खामोशी से उसे देखता रहा। वो अश्क बहाती रही, यहाँ तक कि पलकों के सोते खुश्क हो गए। आज के बाद तुम नहीं रोगे अनुशे, वो धीरे से गोया हुआ। ये आंखें रोने के लिए नहीं बनी, ये तो हंसते रहने के लिए हैं। हमने अपनी गलती का खुमियाजा बहुत ज्यादा भुगत लिया है। शायद ये मकाफात अमल है कि नैना को इस मूजी बीमारी ने आ घेरा, बाबा हादसे का शिकार हो गए और मैं दर बदर ठोकरें खाता फिर रहा हूँ। उसका अंदाज खुद कलामी का सा हो गया था। वो खामोश रही। एक बात कहूँ फैसल, काफी देर बाद वो गोया हुई, आज के बाद हम नहीं मिलेंगे। ये कहानी यहीं खत्म हुई। उसके लहजे में बला का सुकूत था। अनुशे, क्या कह रही हो तुम? फैसल ने बेयकीनी से उसे देखा। जुम्मे को मेरा निकाह हो रहा है शहरोज खान के साथ। वो भी दावा रखता है मुझसे मोहब्बत का। मेरे लिए उसने बहुत इंतजार किया है, बहुत ज्यादा, और मैं उसे मायूस नहीं लौटाना चाहती। प्लीज आइंदा मेरी राह में मत आना। वो उठ खड़ी हुई। फैसल शशदर सा उसे देख रहा था। तुम बदला ले रही हो अनुशे? वो उसके पीछे लपका। किस बात का बदला? वो मुतबस्सिम हुई। औरत कभी उस शख्स से बदला नहीं लेती जिसे उसने चाहा हो, ख्वाह ये उसकी गलती ही क्यों ना हो। हमारे यहाँ औरत सिर्फ इसी वजह से कमजोर है कि वो मोहब्बत करती है। वो मोहब्बत करती है और हार जाती है, जीत जाए तब भी हार जाती है। मोहब्बत औरत का वीक पॉइंट है। वो कभी तस्खीर नहीं हो सकती, मगर सिर्फ मोहब्बत से। मोहब्बत का एक बोल उसकी मजबूती को पाश पाश कर देता है फैसल। मगर अफसोस, मर्दों ने इस एक पॉइंट से खूब ही फायदा उठाया है।
औरत अगर मोहब्बत करती है तो पूजा की हद तक, मगर मर्द उसे हमेशा पैरों के नीचे मसल देता है। सच मानो फैसल, हम नाकाबिले तस्खीर हैं, मगर वहां तक जहां तक मोहब्बत के दाम में नहीं आती, उसके आगे हम सिफर हैं। वो बहुत शिकस्तगी से बोली थी। एक और मर्द, एक और मर्द ने मोहब्बत का जाल बिछाया है। फिल वक्त मैं उसकी असीर हूँ। देखो कब तक वो मेरे पर नहीं काटता। एक आंसू ढलका जिसे उसने उंगली की पोर पे चुन लिया। खबर नहीं मर्द को औरत के आंसू इतने पसंद क्यों हैं। आंसू झटक कर वो आगे बढ़ गई। फैसल हारे हुए जुआरी की तरह सर झुकाए मिट्टी में जाने क्या तलाश करने लगा था। सादा सी निकाह की तकरीब थी, फिर भी थोड़ा थोड़ा करके बिरादरी के काफी लोग इकट्ठे हो गए थे। अब्बा से कहकर अनीसा ने भाभी को कई दिन पहले ही बुलवा लिया था। जाने अम्मा क्यों खामोश थी। एक दिन कबल उन्होंने हल्की फुल्की मेहंदी की तकरीब भी कर डाली थी। उसकी सारी कजन्स जमा थीं। हंसी मजाक का दौर चल रहा था। साथ ही उन्होंने घर का निजाम भी संभाल लिया था कि अम्मा तो बिल्कुल लाताल्लुक बनी बैठी थीं और अकेली अनीसा और भाभी के बस का हर काम नहीं था। तमाम तर खुशी के बावजूद एक खिंचाव था माहौल में, जो और तो किसी को महसूस शायद ना हो रहा हो, मगर अनुशे मुकम्मल तौर पर इस खिंचाव की जद में थी। रात जब उसके हाथों पर मेहंदी लगाई जा चुकी और सब इधर उधर बिखर गईं तो वो अम्मा के पास चली आई। वो लिहाफ ओढ़े लेटी थी। अम्मा, उसने धीरे से पुकारा, फिर उनके करीब ही नीचे बैठ गई। अम्मा ने उसके मेहंदी लगे हाथों को देखा, फिर जाने क्या सोचकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। जुदाई के ख्याल ने उसकी आंखें भी भिगो दी। अनुशे, उन्होंने पुकारा। जी अम्मा। वो फौरन आंसू पोंछ कर मुतवज्जा हुई। मैंने इसरार को जबान दी थी कि इन हाथों पर उसके नाम की मेहंदी लगेगी। उसे तेरे मेहंदी लगे हाथ बहुत पसंद थे ना? दीवाना था वो तेरा। घंटों मुझसे तेरी बातें किया करता। जब तू छोटी सी थी तो तुझे खिलाने बाहर ले जाता, और जब उसे पता चला कि तू उसकी दुल्हन है तो सबको खुश हो होकर बताया करता कि तू उसकी दुल्हन है। बहुत प्यार किया उसने तुझे, इस शहरोज के प्यार से कहीं ज्यादा। अफसोस तूने ही कदर न की। इसरार की तरह मेरी आंखों में भी तुम्हारा ये रूप इसरार के लिए था, है और रहता भी, मगर तूने मेरी कसम तोड़ दी, मुझसे मेरा तसव्वुर छीन लिया। माँ की ख्वाहिश को भुलाकर तूने दूसरों की ख्वाहिशात का एहतराम किया। मुझे इस बात का कलक है और हमेशा रहेगा। मैं तुझसे नाराज हूँ। उन्होंने बात मुकम्मल करके मुंह मोड़ लिया। अनुषा तो जैसे पलकें झपकना भूल गई थी। ये अम्मा क्या कह रही थी? क्या उसका जीता जागता वजूद वो एक मुर्दा शख्स की खातिर कुर्बान करना चाहती थी?
कैसी माँ थी वो और कैसी तवक्कात थी उनकी। हर माँ की ख्वाहिश होती है कि उसकी बेटी का घर बसे, जबकि इधर तो मामला ही उल्टा था। अम्मा की बातों ने उसे जहनी तौर पर बेहद अपसेट कर दिया था। उनकी मंतक थी भी तो निराली। लो जी, दुल्हनिया बेगम इधर छुपी बैठी हैं। बीना ने अंदर झांका और उसे वहां बराजमान देखकर पीछे किसी को इत्तला दी और साथ ही बाकी सब ने भी हल्ला बोल दिया, उधर चलो, अम्मा आराम कर रही हैं। वो उन्हें लेकर बाहर आ गई। बेध्यानी में उसने हाथ मसल डाले थे और गीली गीली मेहंदी के नक्शो निगार बुरी तरह गडमड हो गए थे। उन सब का रतजगे का प्रोग्राम था और उनका इरादा था साथ में अनुशे को भी जगाए रखने का, जबकि वो लेटना चाहती थी। उसने उन सब से कहा भी, मगर सुनने पर आमादा ही कब थी। उसे डांट दिया, चुप करके बैठो, ये मत समझना कि दुल्हन समझकर तुम्हें कोई रियायत दे दी जाएगी, हरगिज नहीं। चलो इधर आओ, ढोलक ताली पीटो और सुर मिलाओ, चलो शाबाश। सफीना ने ढोलक उसके आगे लुढ़का दी। नहीं यार, मेरे सर में दर्द हो रहा है। वो उसी तरह बैठी रही। बहाने बनाना तो कोई तुमसे सीखे अनुशरानी, राहीला बिगड़ कर बोली। वो मुस्कुरा दी। दुल्हन बनी अनुशे को देखकर मुमानी खुद पे काबू नहीं रख सकी और उसे साथ लिपटा कर इस बुरी तरह रोई के इसरार की मौत के बाद के सारे आंसू बहा डाले। उनका सकता टूट गया था, संभल ही न पा रही थीं। बमुश्किल उन्हें कमरे में ले जाया गया। अनुशे की रुखसती के वक्त जबरदस्ती कमरे से बाहर आई और एक बार फिर आहो बका का सिलसिला शुरू हो गया, हत्ता कि बेहोश होकर नीचे आ रही। शहरोज के घर में उसका इस्तकबाल उसकी कजन्स ने किया कि शहरोज की अपनी कोई बहन तो थी नहीं। सादिया भाभी इधर से उधर आ गई थी और अब बहन का रोल निभा रही थीं। चंद रस्मों के बाद उसे शहरोज के कमरे में पहुंचा दिया गया। भाभी उसके कानों में शोख शोख सरगोशियां करती रहीं। वो उलझी हुई थी। ज़हन अम्मा मुमानी की तरफ था। कुछ न समझ पा रही थी, कुछ थकी हुई भी थी। भाभी से सरदर्द की गोली मंगवाई और खाकर लेट गई। जब शहरोज ने अंदर कदम रखा, वो बेड पर आड़ी तिरछी पड़ी सो रही थी। एक लम्हे को तो वो ठिठका, ये कौन सा वक्त है सोने का? फिर गुज़िश्ता दिनों की बातें याद आईं तो वो दोबारा कमरे से बाहर निकल आया। वो यूं ही साय के पीछे भागता रहा। इतने साल उसने अपने जज्बे एक पत्थर दिल लड़की के ऊपर लुटाए, इस आस में कि शायद वो भी दिल में उसके लिए कोई नरम गोशा रखती हो, इजहार न करती हो, फितरी शर्म आड़े आती हो। उसे क्या खबर थी कि वो ये सारे जज्बे पहले ही किसी और के नाम कर चुकी थी। वो उसकी उदास आंखों में हंसी के दीप जलाने में कोशा रहा और पता चला इस दीप को कोई और जोत चाहिए, तभी तो वो उसे रेस्पॉन्स नहीं देती थी। उसकी बातों के जवाब में खामोश हो जाया करती या बात बदल दिया करती। और फिर जिस तरह वो फैसल शाह को देखकर पिघली थी, क्या उसके बाद कोई सबूत रह जाता था? इसके बावजूद जब मामा ने उसे बताया कि उन्होंने उसके निकाह की तारीख तय कर दी है, तो जहां खुशी की हल्की सी रमक दिल में जागी थी, वहीं अथाह उदासियों ने भी डेरा डाल लिया था। वो कभी उसकी ना हो सकती थी। वो फैसल के मुतालिक जो जज्बे दिल में रखती थी, उसे कैसे दे सकती थी? तमाम रात उसने बाहर लॉन में सिगरेट फूंकते हुए गुजार दी थी। अजान होने से कुछ देर पहले ही वो उठकर बेडरूम में गया था। अनुषे वैसे ही बड़ी बेखबर सो रही थी। एक बाजू बेड से नीचे लटक रहा था, दूसरा सीने पे धरा था। टीका अपनी जगह छोड़कर एक तरफ हो गया था। गहरे मेकअप में पहली बार उसको देख रहा था वो, कुछ दुल्हन करूं। उस समय वो उसे बड़ी अछूती लग रही थी। कितनी देर वो यूं ही खड़ा देखता रहा, फिर आगे बढ़कर नीचे लटकता बाजू बेड पर रखने के ख्याल से छुआ ही था कि वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। कौन? वो एकदम खौफजदा होकर चिल्लाई थी। मैं मैं हूँ शहरोज, उसे छोड़कर पीछे हटते हुए बोला था। आप यहाँ? मगर उसकी नजर अपने लिबास पर जा पड़ी। गहरे सुर्ख कामदार गरारे, हाथों में गडमड सी मेहंदी का रंग, बाहों में खनकती चूड़ियां और सजी हुई मसहरी। कुछ शर्म के एहसास से उसने एकदम ही दुपट्टा खींचकर सर पर ओढ़ा था। मैं शायद सो गई थी, धीरे से वजाहत की। हाँ, दोहरा कत्ल हो गया। वो उसके सोए सोए रूप को देखकर मुस्कुराया। जाने क्यों? जी? उसने हैरान होकर पलकें उठाई। कुछ नहीं, उसने रुख मोड़ लिया। कुछ कत्ल अनजाने में भी होते हैं ना, खबर ही नहीं होती। असल में बंदा मारा ही बेखबरी में जाता है। खुशफहमियां जब बंदे का घेराव कर लें तो फिर कोई हादसा भी मुमकिन है। वो इजी चेयर पर दराज जाने क्या बोले जा रहा था। अनुषे के पल्ले तो एक लफ्ज भी नहीं पड़ा था। वो हैरत से उसे देखे जा रही थी। ऐसी मुबहम और गैर मुताल्लिका बातें करने का क्या मकसद था? शायद आप थक गए हैं, वो यही कह सकी। शहरोज बोला कुछ नहीं, गहरी नजरों से उसे तकता रहा, फिर पलकें मूंद ली। उसके यूं देखने से भी वो कोई अंदाजा न लगा सकी और उलझी उलझी बैठी रही। जब शहरोज ने दोबारा पलकें नहीं उठाई तो वो उठकर कपड़े तब्दील करने ड्रेसिंग रूम में चली गई। वापस आई तो शहरोज नहीं था। बाथरूम से पानी गिरने की आवाज आ रही थी। वो बेड की पाइंती पर टिक गई और उसके बाहर आने का इंतजार करने लगी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने उठकर देखा, भाभी थी। उसे देखकर मायने अंदाज से मुस्कुराई। कैसी हो? उसके गाल पर हल्के से चुटकी भरी, फिर पीछे झांका। मियाँ किधर है तुम्हारे, नजर नहीं आ रहे? कहीं एक रात में ही आंखों से दिल में तो नहीं उतार लिया? वो हंस रही थीं। अनुषे ने उन्हें अंदर आने के लिए रास्ता दिया।
आंटी पूछ रही है, नाश्ता अंदर करोगे या बाहर? भाभी वहीं से पलट जाने के इरादे में थी। मैं क्या कह सकती हूँ? उसने कंधे उचकाए। ओहो, अभी से इतनी ताबेदारी? वो जोर से हंसती। शहरोज बाथरूम से निकल आया था। बालों में तौलिया रगड़ते हुए उधर ही चला आया। आपा, बाहर क्यों खड़ी हैं? अंदर आ जाए ना। देख लो, तुम्हारी बेगम ने अंदर ही नहीं आने दिया। वो शरारत से मुस्कुराई। इनके हाथ तो बहुत कुछ ममनू है, बज़ाहिर हंस कर कहा था उसने, मगर अनुशे को बहुत कुछ अजीब सा मालूम हुआ था। शहरोज का रवैया गैर मामूली था उसके लिए। भाभी उससे नाश्ते का पूछने लगी। यही करेंगे, उम्र हो गई मामा के साथ खाते पीते, कुछ तब्दीली तो हो। वो जोरदार कहकहा लगा कर बोला था। भाभी चली गई, वो बाथरूम में घुस गई। शहरोज आईने में बाल बनाते हुए गुनगुनाता रहा। आप मेहमान हैं। उसने जब टोस्ट पर जैम लगाना चाहा तो शहरोज ने इत्मीनान से उसके हाथ से छुरी और टोस्ट पकड़ लिया। उसने शाकी नजरों से देखा, फिर शहरोज के जैम लगाते हाथों पर अपना हाथ रखकर गोया उसे रोक दिया। शहरोज ने उसकी तरफ देखा। वो बराह रास्त उसकी आंखों में झांक रही थी। वो डूबने लगा। क्या जताना चाहते हैं आप? बहुत ठहरे हुए लहजे में उसने पूछा था। शहरोज ने बहुत आहिस्तगी से अपने हाथ पीछे कर लिए। कुछ नहीं, वो उससे कहीं ज्यादा इत्मीनान से बोला था। अनुषे ने अपना हाथ उठाकर गोद में रख लिया। दाएं हाथ की तीसरी उंगली का कोना मुंह में दबा लिया और बगौर शहरोज का चेहरा देखने लगी। क्या गम है? उसने हंसकर पूछा। फिर टोस्ट का कोना कतरने लगा। शहरोज, आपके दिल में कोई बात है तो कह दें, मैं पहले ही बहुत उलझनों में हूँ, प्लीज मुझे और मत उलझाइए। वो उठ गई। शहरोज ने कुछ देर उसे जाते देखा, फिर नाश्ता करने में मशगूल हो गया। मुझे खुद नहीं पता क्या बात है, मगर ये हकीकत है कि तुम मुझे अब भी उतनी ही दूर महसूस हो रही हो जितनी आज से पहले थी। वो सोचता रहा। वलीमा दो दिन बाद था, इसलिए वो शाम को भाभी और भैया के साथ अम्मा की तरफ चली आई। अम्मा के अंदाज में वही सर्द मेहरी थी। हाँ, बाकी अनीसा, जिमी और अब्बा बहुत तपाक से मिले। अनीसा ने ही बताया कि मुमानी मोजज़ाना तौर पर ठीक हो गई हैं, मगर उनका रोना अभी नहीं थम रहा। इसरार की चीजों को सीने से लगाए मुसलसल रो रही हैं। घर पर हैं? उसने पूछा। हॉस्पिटल में, अभी जाएंगे थोड़ी देर में, तुम भी चली चलना। चलोगी? क्यों नहीं? अम्मा के पास वो काफी देर तक बैठी रही और उन्होंने सिवाय उसका हाल पूछने के और कोई बात न की। अब्बा ने अलबत्ता शहरोज के न आने की वजह पूछी थी, जिसका जवाब भाभी ने दिया था कि वो रात को इसे लेने आएगा। वो लायन थी कि सुबह के बाद शहरोज से उसकी बात ही न हुई थी। वो दो तीन बार कमरे में आया जरूर था और कमरे में जमा उसकी कजन्स ने उसे छेड़ा भी था, जिसका जवाब उसने भरपूर मुस्कुराहट से दिया था, मगर उससे बात न हो सकी थी या दानिस्ता नहीं की थी। अनुषे को महसूस यही हुआ था कि वो उससे गुरेज कर रहा है।
क्यों? ये वो ताहाल जान नहीं पाई थी। वो अनीसा और भाभी हॉस्पिटल मुमानी को देखने गईं। मामू मौजूद थे। उसे देखा तो बहुत खुश हुए। अल्लाह का शुक्र है भाईजान ने बर वक्त सही फैसला कर लिया, वरना देर हो जाती तो हमारे हाथ सिवाय पछतावों के कुछ ना आता। खुश होना और उसने यूं ही सर हिला दिया। वो खुश थी या ना खुश, ये सोचने का तो वक्त ही ना मिला था। मुमानी ट्रैंकुलाइजर्स के जेर असर थीं। वो काफी देर वहां बैठी रहीं। मामू से डॉक्टरों की राय पूछती रहीं। रिपोर्ट उम्मीद अफजा थी। अनुशे की शादी तो बहुत खुशकिस्मत साबित हुई। मामू उसके शुक्रगुजार थे। हॉस्पिटल से लौटी तो शहरोज को मौजूद पाया। अब्बा उसे कंपनी दे रहे थे। चलो भाई अनुशे, तैयारी पकड़ो, भाभी ने छेड़ा। उसने सवालिया नजरों से पहले अब्बा और फिर शहरोज की तरफ देखा। खाना खाकर जाना अनीसा, कुछ मंगवाना है तो बता दो। अब्बा ने पहले उसे बताया, फिर अनीसा से पूछा। सब कुछ तैयार है, आप लोग बस खाने के लिए तैयार हो जाइए, अनीसा ने किचन से जवाब दिया। वो सारा खाना बनाकर गई थी, अब सिर्फ गर्म करना था और रोटियां डालनी थी। वो भी उसने फटाफट कर लिया। खाना खाने के दौरान शहरोज और अनीसा की दिलचस्प नोकझोंक चलती रही। यूं माहौल बहुत ही खुशगवार हो गया था। खाना खाते ही शहरोज ने वापसी की जल्दी मचा दी। अनीसा चाय का कहती रही, मगर शहरोज ने इनकार कर दिया। चाय घर जाकर, खाना बहुत अच्छा था, क्या किसी होटल से मंगवाया था? जी नहीं, मैंने खुद बनाया था, वो इतरा कर बोली। अच्छा, उसने हैरत का मुजाहरा किया। ये असर कुछ इधर भी है या मरने के चांसेस ज्यादा हैं? उसने अनुशे की तरफ इशारा करके सरगोशी की। इत्तला अर्ज है कि बंदी भी इन्हीं की शागिर्द है, अनीसा ने हंसकर कहा। कुछ तो पॉजिटिव हुआ, अब के सिर्फ अनुशे को सुनाया गया था और वो समझने से कासिर थी। शहरोज को क्या उलझन दरपेश है, वो क्यों उसकी मौजूदगी से खाइफ रहता है। कितने तन्हाई के लम्हे आए थे उनके बीच, मगर उसने एक बार भी उसकी तरफ नहीं देखा था। हाँ, जब कोई और उनके पास होता तो वो खूब उसकी तरफ देखता, मायने जुमले भी उछालता और उस तीसरे वजूद के मंजर से हटने के साथ ही वो अजनबी लाताल्लुक बन जाता। और अनुशे उसकी इस दो रुखी पॉलिसी से डरने लगी थी। उसे अजीब तरह के वसवसे सताने लगे थे। क्या बावर कराना चाहता था वो? अगर उसे कोई गलत फहमी तंग कर रही थी तो वो पूछ क्यों नहीं लेता था? क्यों खुद भी अजाब से नहीं निकलता था और उसे भी रिहा नहीं होने देता था? और शहरोज के दिल में ये ख्याल था कि वो उसके रवैये के बारे में इस्तफसार करे और तब वो उसे सब कुछ बताए, ये भी कि वो उससे कितनी मोहब्बत करता है, ये भी कि उसे पाना उसकी जिंदगी की बहुत बड़ी खुशी थी, ये भी कि वो उसे पाकर भी दूरी महसूस करता है और जब वो उसे छूना चाहता है तो कोई तीसरा अनदेखा वजूद उनके दरमियान आ जाता है।
तन्हाई में इसलिए उसकी तरफ नहीं देखता कि खुद पे काबू पाना मुश्किल हो जाता है, मगर वो कुछ पूछती ही ना थी और खुद से वो बताना न चाहता कि उसे वो अपनी हतक महसूस करता था। उसे खुद बताना चाहिए अपने माजी के मुतालिक। क्यों छुपा रही है वो? दिन रात उठते बैठते ऐसे ही ख्यालात उसके दिमाग का अहाता किए रखते और यूं उनके दरमियान फासले की खलीज पड़ती ही चली जा रही थी। वो पूछ नहीं रही थी, वो बता नहीं रहा था और मसला उलझता ही चला जा रहा था। पिछले कई दिनों से शहरोज को फ्लू हो रहा था और वो बस बिस्तर का ही होकर रह गया था। अनुषे जी जान से उसकी तीमारदारी में मसरूफ थी। फ्लू के दौरान भी उसकी मुबहम जुमलाबाजी में कमी नहीं आई थी। वो उसे चाय में जोशांदा मिलाकर दे रही होती। कप थाम कर एक गहरी नजर उस पर डालता, फिर कप की तरफ। जोशांदा कौन सी कंपनी का है? कहीं ऐसा ना हो मैं बिस्तर से सीधा आलम बाला लैंड कर जाऊं और वो आंखों में आंसू भरे वापस पलट जाती। क्या समझता है शहरोज और क्या समझाना चाहता है? क्या उसे मुझसे ये तवक्का है कि मैं खुदा न ख्वास्ता? फिर सोचती, नहीं, वो मजाक कर रहा होगा, मगर उसके लहजे की बेपनाह संजीदगी उस दूसरी सोच का मुंह चढ़ाती। उस रोज शाम में फहीम खान चला आया। बहुत दिनों बाद आया था। शहरोज की मम्मा पिछले एक माह से लंदन में थी। शहरोज बिस्तर पर था और स्कूल का सारा इंतजाम फहीम खान के सुपुर्द था। यार अभी तक बिस्तर संभाले पड़े हो? आते ही उसने जोरदार थप रसीद की थी। शहरोज ने कराह कर उसे घूरा। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है गंदे बच्चे। मेरी वजह से? वो हैरान हुआ। हाँ, उस रोज तुमसे हाथ जो मिलाया था, बस लग गए जरासीम। तुम्हें भी फ्लू था ना? बको मत, मेरे जरासीम उड़ते नहीं फिर रहे, बल्कि मुझे डर है कि कहीं मैं बीमार ना हो जाऊं। वो फौरन उठकर पीछे होकर बैठ गया। हरगिज नहीं, ये जरासीम ही तुम्हारे हैं। इस कदर ढीठ और वाहियात छींक छींक कर बुरा हाल हो गया है, सर अलग भारी है। शहरोज भी अपनी बात पर कायम था। छींकें तो तुम्हें इसलिए आती रही हैं कि वो तुम्हारी महबूबा तुम्हें याद करती रही होगी। अनुशे को अंदर आते देखकर वो शरारत से बोला था। अनुशे ने बस एक नजर शहरोज पर डाली और चाय रखकर लौट गई। फजूल मत बोला करो, शहरोज ने उसे डांट दिया। अरे छोड़ो यार, ऐसी फर्जी महबूबाएं बीवी को काबू रखने में मावन साबित होती हैं। अपनी तरफ देख लो, जब भी बेगम रूठ कर मैके जाने की धमकी देती हैं, माँ बदौलत फौरन किसी न किसी महबूबा का नंबर डायल करके बैठ जाते हैं। और यकीन जानो, जो कपड़े आधा घंटा लगाकर पैक होते हैं, पांच मिनट में बाहर। ये तरकीब नंबर 911 है। मामला संगीन हो तो तरकीब नंबर 420 भी आजमा ली जाती है। यानी इधर बेगम ने तैयारी पकड़ी, हमने फौरन किसी महबूबा की आमद का जिक्र बातों बातों में कर दिया। फिर कहाँ का रूठना। अगर भाभी कभी ऐसी हरकत करने लगे, यानी रूठ कर मैके जाने की धमकी दे, तो तुम फौरन तरकीब नंबर 911 को आजमाना।
बड़ा तीर बहदफ नुस्खा है। यही तो रोना है, वो कहीं जाती ही नहीं और मैं तरस गया हूँ किसी से फोन पर बात ही करने को। शहरोज ने जानबूझकर ये बात कही थी कि बेड के ऐन सामने रखे ड्रेसिंग टेबल के शीशे में दरवाजे से अंदर आती अनुशे की शबीह नजर आई थी। हाय, फहीम ने हैरान होकर मुंह खोला, फिर अनुशे को देखकर नॉर्मल हो गया। यानी अभी से? वो बड़बड़ाया था। अनुशे के चेहरे के बदलते तेवर शहरोज से छुपे नहीं रहे थे। वो उसकी कही बात सुन चुकी थी और यही वो चाहता था। फहीम के जाने के बाद वो काफी देर कमरे में नहीं आई थी और शहरोज के उठकर झांकने पर वो उसे किचन में रोती नजर आ गई थी। उसे दुख तो हुआ, मगर फिर बेहिस बनकर दोबारा बिस्तर पर आनकर लेट गया। शायद इसी तरह ही वो पूछ ले और तब जवाबन वो अपने सारे सवालात के जवाबात पाले, मगर कहाँ, वो तो और ज्यादा खामोश हो गई। पहले तो फिर कोई एक आध बात कर लिया करती थी, अब बिल्कुल ही चुप रहने लगी। तुम्हारी सबसे बड़ी खामी यही है कि तुम बोलती नहीं हो, शहरोज ने बेबस होकर सोचा था। जिस रोज वो सेहतयाब होकर स्कूल जाने के लिए तैयार हुआ, वो भी आ गई। मैं अम्मा की तरफ जा रही हूँ, मुख्तसर सा बताकर वो पलट गई। यानी वो बता रही थी, इजाजत नहीं मांग रही थी। चलो मैं छोड़ देता हूँ, वो उसके पीछे चला आया था। नहीं, मैं चली जाऊंगी, हमेशा वाला इनकार था। अब तो किसी की परवाह नहीं होनी चाहिए, या अब भी किसी का खौफ है? लहजा भी मायने खेज हो गया था। मुझे किसी का खौफ नहीं, न पहले था और न अब, ना ही मैं किसी से डर जाने वाली लड़की हूँ। बात सिर्फ इतनी है कि वो जिस चीज के पीछे मैं भाग रही थी, बल्कि भाग रही हूँ, मेरी किस्मत में है ही नहीं। हर कोई इसे मेरा वीक पॉइंट समझकर बढ़ चढ़ कर कीमत लगाता है, और जो मैंने सब कुछ देकर इसे खरीदना चाहा है तो पता चला है it's not for sale for me. पता नहीं सबको मैं ही मिली हूँ बेवकूफ बनाने के लिए। जिसका जी चाहता है उठकर मोहब्बत के बोल बोलता है, और जब मैं यकीन करने लगती हूँ तो पैरों तले से जमीन ही खींच लेता है। और मैं मैं ऐसी ढीठ हूँ, गिरती भी नहीं, फिर पंजों पर सहारा लेकर खड़ी हो जाती हूँ। और गिरूं भी कैसे, संभालेगा भी कौन? किसी को प्यार है मुझसे, कौन उठाएगा तकलीफ मेरी खातिर? वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रोती। चलो देर हो रही है, उसे बाजू से पकड़कर वो बाहर ले आया। उसने उस संगदिल शख्स की तरफ देखा जिस पर जरा असर न होता था। कैसा बदल गया था वो। पहले तो कैसे उसकी जरा सी तकलीफ पर परेशान हो जाया करता था। तुम हंसती हो तो लगता है कायनात मुस्कुरा उठी है, कितने प्यार से कहा करता था। ये सारे मर्द ऐसे ही होते हैं, झूठ बोलने वाले, औरत की कमजोरी से फायदा उठाने वाले। तमाम रास्ते वो कुड़ती रही, जबकि शहरोज टैग ऑन किए खुद भी साथ साथ गुनगुना रहा था। घर आ गया तो वो बगैर कुछ कहे उतर आई। सुनो, वो झुक कर कहने लगा, मुझे रोती हुई औरत जहर लगती है, बुज़दिल, कमजोर, कहकर गाड़ी सन से आगे बढ़ा ले गया। पता नहीं इन मर्दों को क्या अच्छा लगता है, औरत के आंसू या औरत की हंसी। अल्लाह, तुम कैसे रास्ता भूल गई? सयाद ने पिंजरे का दरवाजा कैसे खोल दिया? और पंछी इतना हरासा और उदास क्यों है? अनीसा उसे देखते ही चहक उठी। कैसी हो? उसे साथ लगाते हुए पूछा। बिल्कुल ठीक। शहरोज भाई नहीं आए? वो उसे लिए अंदर आई। बीमार रहे हैं पिछले दिनों, तुमसे तो इतनी तौफीक नहीं हुई कि एक आध चक्कर ही लगाओ, देख लो कि जी रही हूँ या मर गई। उससे शिकवा किया। अरे सचमुच आज मेरा और भाभी का प्रोग्राम था तुम्हारी तरफ आने का, भाई का इंतजार कर रहे थे हम लोग। भाभी के साथ आई थी भाभी? लो जी, हमें कह रही थी मोहतरमा के खबर नहीं रखते, और अपना हाल देख लो, ये तक नहीं जानती कि भाभी गुज़िश्ता पंद्रह दिन से यहीं रह रही हैं, क्योंकि अब्बा जाकर उन्हें ले आए थे। आपस की बात है, अब्बा बड़े बहादुर हो गए हैं। वो हंसी थी। अच्छा, उसे खुशगवार हैरत हुई। ये तो बहुत खुशी की खबर दी तुमने, शुक्र है उनकी दरबदरी तो खत्म हुई। और हैं किधर भाभी और अम्मा? वो भाभी से मिलने को बेताब होकर उठी थी। ये सुनकर और ज्यादा हैरत होगी तुम्हें, अम्मा भाभी के साथ उनके मैके गई हैं, उनकी अम्मा की मिजाज पुरसी करने को। आज तो अनीसा जैसे हैरान करने पर तुली थी। अल्लाह अनीसा, कहीं इतनी बड़ी खुशखबरियां सुनकर मेरा हार्ट ही ना फेल हो जाए। मुझे एक गिलास पानी दो। वो वहीं गिर सी गई। अनीसा भागकर पानी लाई। कमाल है, तुम सबने मुझे बेखबर रखा। उसने हल्का सा शिकवा किया। हम तुम्हें सरप्राइज देना चाह रहे थे। वापस कब आएंगी? उसने पूछा। दोपहर के खाने से कबल लौट आएंगी, अगर उन्होंने खाने पर रुकने का इसरार ना किया तो। भाभी आई तो उसने उन्हें ढेरों मुबारकबाद दी। अम्मा भी पहले की निस्बत अच्छे तरीके से मिली और इस सारे में वो भूल ही गई कि सुबह वो शहरोज से खफा होकर आई थी। वो तो शाम को शहरोज आया तो उसे याद आया और उसका इजहार उसने यूं किया कि वहां से उठकर चली गई। भाभी और अनीसा ने कई बार बुलाया मगर वो न गई। उसके जाने के बाद अनीसा ने उसे बताया कि फैसल की बहन नैना की डेथ हो गई है और वो कह रहा था कि सुबह तैयार रहे, अफसोस के लिए जाना है। दुख की एक लहर ने उसका अहाता कर लिया था। वो उसकी दोस्त रही थी किसी जमाने में, बहुत सारी यादें वाबस्ता थीं। और सुबह जब वो अनीसा से पूछ रही थी क्या मुझे जाना चाहिए, तभी शहरोज जो जाने कब से आ खड़ा हुआ था कहने लगा, अगर बीमार पुरसी के लिए जाया जा सकता है तो ये तो उससे कहीं बड़ा सानेहा है। सुना है मरने से पहले बहुत याद किया उसने तुम्हें। वो चौंक कर पलटी थी। अनीसा ने भी वहशतनाक होकर शहरोज की तरफ देखा और फिर फौरन वहां से चली गई थी।
तो शहरोज तुम जान चुके हो, उसने सोचा, मगर मुझे शर्मिंदा होने की क्या जरूरत है। लम्हों में उसने खुद पे काबू पाया और पुरएतमाद लहजे में बोली, वो मेरी दोस्त थी, बीमार पुरसी करना मेरा फर्ज था, मगर जरूरी नहीं कि रिश्ते सारी उम्र निभाए जाएं, और ये तो ऐसे रिश्ते हैं कि जरा सा भी बाल आ जाए तो पहले से खूबसूरती नहीं रहती। वैसे अगर आप ये फांस पहले निकाल लेते तो शायद ये मौजूदा सूरत हाल ना होती, हम दोनों अपनी अपनी जगह खुश और मुतमईन होते। वो बहुत आसानी से सारी बात कह गई थी। शहरोज खामोशी से पलट आया। तो शहरोज खान, तुम्हारे इस रवैये की वजह फैसल शाह था। तुम जान गए थे कि फैसल का मुझसे क्या ताल्लुक रहा है और यही बात तुमने दिल में रखी। काश तुम पहले पूछ लेते तो हमारे दरमियान ये रिश्ता बनता ही ना। मैं खुद इनकार कर देती। जहां इतनी खुशियां रूठ गईं वहां ये भी हाथ ना आती तो क्या था। यूं भी कब मिली है कोई खुशी। दोनों ही एक अनदेखी आग में जले हैं और जाने कब तक चलना पड़े। दिनों तक शहरोज उधर नहीं आया और ना ही वो गई। बिलाखिर अम्मा ने पूछ लिया, तुम्हारी शहरोज से लड़ाई है क्या? वो खामोश रही। बेटा, लड़कियां अपने घर में ही अच्छी लगती हैं। अगर शहरोज के साथ कोई गड़बड़ हुई है तो मैं बात कर लेती हूँ। अम्मा की इस पेशकश पर वो हैरान हो गई। नहीं अम्मा, बात आपके करने की नहीं, बल्कि शायद किसी के करने की नहीं। मैं अपना माजी मिटा तो नहीं सकती ना, और ना ही मेरी किस्मत बदलना किसी के अख्तियार में है। सो जैसे चल रहा है चलने दें। अब क्या होगा ये सोचना ही उसने छोड़ दिया था। सहन में दिसंबर की नरम नरम धूप फैली हुई थी। वो और भाभी किन्नू छील छील कर खाने में मसरूफ थीं। अम्मा सुबह से जाने किस सहेली से मिलने निकली थी। अनीसा कुकिंग क्लासेस ले रही थी, इसलिए वो भी नहीं थी। भाभी भैया की बातें कर रही थी और वो खामोश सुने जा रही थी। जब अचानक ही शहरोज अंदर दाखिल हुआ, वो जाने किस ध्यान में थी। अधछिला किन्नू हाथ से फिसल कर नीचे जा गिरा। भाभी की पुश्त दरवाजे की तरफ थी। उसे यूं हरासा देखा तो पलट कर पीछे देखा। अरे शहरोज, तुम कब आए? वो खुशी से उसकी तरफ बढ़ी। अभी। अनुषे चलो, मुख्तसरन जवाब देकर हुक्म भी सादिर कर दिया और अनुषे के दिल में एकदम खौफ बेदार हुआ। नहीं, उसका लहजा कांप गया। भाभी हैरत से दोनों को देख रही थी। शहरोज के खतरनाक तेवर, अनुषे का फक चेहरा। क्या नहीं, उठो और पांच मिनट में बाहर आओ, वो सख्त लहजे में कहता बाहर बढ़ गया। जाते जाते भाभी को आंख से हल्का सा इशारा भी किया और भाभी के चेहरे पर इत्मीनान आया। चली जाओ अनुषे, भाभी ने कहा तो वो मुतज़बज़ब सी उठ खड़ी हुई। अपने हुलिये की तरफ निगाह की। पाँव में सादा सी चप्पल, सुबह से कपड़े भी चेंज नहीं किए थे। वो मैं, उसने कपड़ों की तरफ इशारा किया। वो बैरूनी दरवाजे से मुंह डालकर गुर्राया। तीन मिनट हो गए।
मुझे डर लग रहा है भाभी। जब्त करते करते भी आंखें छलक उठी। किस बात का डर? चंदा तुम्हारा शौहर है और तुम पहले भी उसके साथ रहती रही हो। चलो शाबाश। उन्होंने उसे हौसला दिया, मगर एक मिनट रह गया। वो फिर गुर्राया और अनुषे ने बाहर की जानिब दौड़ लगा दी। भाभी मुस्कुराते हुए पीछे आई। अनुषे गाड़ी में सर झुकाए बैठी थी और उन्हें यकीन था कि वो रो रही होगी। शहरोज ने उन्हें देखकर विक्ट्री का निशान बनाया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। वो सर झुकाए बेआवाज रो रही थी। आंसू टप टप गोद में धरे हाथों पर गिर रहे थे। मैंने कहा था ना, मुझे रोती हुई औरत जहर लगती है। वो धाड़ा। मैं कब रो रही हूँ? उसने फौरन आंसू पोंछ डाले, मगर वो भी ऐसे गुस्ताख थे, बहे चले जा रहे थे। शहरोज मुस्कुराया खफीफ सा। हम्म, तो तुमसे कोई प्यार नहीं करता? पूछा। वो खामोश रही। वो फैसल साहब तो बहुत ही सीरियस थे, बल्कि शादी होने से पहले तक आपसे शादी करना चाहते थे। प्यार ही था ना उन्हें। मुझे क्या पता, किसी के चेहरे पर तो नहीं लिखा होता। उसने लब काटे। आप तो हर मामले में ही सिफर वाकया हुई है बीबी। क्या आप पर पोर्शन बिल्कुल खाली है? खाली है तो सबकी बातों पर एतबार करके धोखा खाती रही हूँ, वो सुलग कर बोली थी। अल्हम्दुलिल्लाह, किसी लड़की ने एतराफ तो किया अपनी बेवकूफी का, वरना तो सब की सब अक्ले कुल की मालिक हैं। वो हंसा। आप कितनी लड़कियों को जानते हैं? फितरी हसद जागा। ढेर सारी हैं, मगर तुम्हें क्यों बताऊं? हाँ हाँ, मुझे बताने की जरूरत क्या है, मैं लगती भी क्या हूँ किसी की, किसी से कोई रिश्ता नहीं है मेरा। मैंने कहा ना, मोहब्बत मेरे मुकद्दर में नहीं है। मैं जो मर्जी कर लूं मुझे नहीं मिलेगी ये। वो पटरी से उतर गई। शहरोज ने गाड़ी रोक दी और उसकी तरफ बगौर देखने लगा। इधर देखो अनु, गंभीर लहजा। उसने नहीं देखा। तुम हद से ज्यादा बेहिस लड़की हो, तुम समझ ही ना पाई, जान ही ना सकी कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। उसका लहजा गवाह था, मगर वो बुरी तरह बदजन थी। जी, बहुत अच्छी तरह अंदाजा हो चुका है मुझे। उसका इशारा पिछले दिनों की तरफ था। खैर, वो हंस दिया। गलत फहमी भी हो ही जाती है ना, और इन खूबसूरत दिनों के जाया हो जाने का मुझे भी बड़ा कलक है। कोशिश करूंगा अजाला हो सके। वो शरारत आमेज नजरों से उसे देखकर मुस्कुराया। उसने नजरें झुका ली। हाँ, पहले जुल्म कर लिया, बाद में अजाला करने चले आते हैं लोग। चंद लम्हे पहले जिस खौफ का शिकार होकर वो भागी आई थी, अब यकलख्त उससे आजाद हो गई थी। अरे अनु, ये तुम बोल रही हो? वल्लाह मुझे यकीन नहीं आ रहा। वो बेइख्तियार हंसने लगा। उसके यूं हंसने पर वो चिढ़ गई। मैं पागल नहीं हूँ जो आप इस तरह हंसे जा रहे हैं।
सुनो पागल लड़की, तुम पागल हो और इसका सबूत ये है कि तुम अभी तक नहीं जान सकी कि हम सब तुमसे कितना प्यार करते हैं। प्यार तुम्हारे लिए not for sale इसलिए है कि तुम्हें इसकी जरूरत ही नहीं। जो चीज पास हो उसे खरीदने तो नहीं जाते ना। ये होता है कि कभी कभार वो चीज नजरों से ओझल होती है, खुली आंखों से ढूंढने से मिल भी जाती है और यही खामी है तुम में। चुप रहती हो, अपना नुकसान भी करती हो, औरों का भी। अब हर नहीं पर शाकिर भी नहीं हो जाना चाहिए। हम सब में ममा, आपा, भाई, अम्मा, अनीसा, जिम्मी, मामू, मुमानी सब ही तुमको चाहते हैं। अम्मा सबसे बढ़कर तुम्हें प्यार करती हैं। आज ही तो वो उसके पास आई थी और उन्होंने उसकी सारी गलत फहमियां दूर की थीं। बस तुमने पहचानने में गलती की। अब देखो इधर मेरे चेहरे पर प्यार ही प्यार लिखा हुआ है, देखो ना। वो मुंह दूसरी सिमत किए मुस्कुराने लगी। हंसी आ रही है तो खुलकर हंस लो, डर किसका है? हंसो ताकि फिजा भी हंसे, गायें भी मुस्कुराएं, भैंस भी खुश होकर दूध देने लगे। हंसो पागल लड़की, आपको तो रोमांटिक। उसने कहते कहते लब दांतों तले दबा लिए कि शहरोज की नजरें उसके चेहरे पर थीं। हो ना पागल लड़की। उसने उसके सर पर हल्के से चपत लगाई और गाड़ी स्टार्ट करने लगा। अनुषे ने उसकी तरफ देखा, फिर जोर से हंस दी। कितना सुकून उतर आया था उसके अंदर। ये नॉवेल तो पहुंचा अपने इख्तिताम तक। बहुत जल्द हाजिर होते हैं किसी दूसरे नॉवेल के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।